हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और साथ साथ अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, है ना? उम्मीद करती हूँ लास्ट की दोनों क्लासेस में आप लोगों को मजा आया होगा, समझने में दिक्कत नहीं हुई होगी, क्योंकि अक्सर बच्चों की शिकायत होती है कि मैम ये टफ चैप्टर ना बहुत टफ है, नहीं समझ में आ रहा है। हम्म, लेकिन यहाँ पूरी कोशिश करी गई है एक एक शब्द एक एक लाइन को इस तरीके से इजी बना के आपको समझाने की, ताकि आपको दिक्कत ना हो, अच्छे से समझ में आ जाए, है ना? तो चलो इसी समझ को और आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं भाई अपने चैप्टर के आगे के टॉपिक के बारे में, ठीक? तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं भाई अपने चैप्टर वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत के बारे में। हम्म, तो यहाँ पर लास्ट क्लास में हमने बहुत सारी बात कर ली थी। हमने बात करी थी टी एच मॉर्गन जी के ऊपर, है ना, टी एच मॉर्गन, ठीक है, जहां पे हमने क्या बताया था, उनका नाम क्या है, थॉमस हंट मॉर्गन। और ये किस लिए फेमस थे, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था। क्या किया था इन्होंने, एक एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। यहां पर इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने दो चीजें करी थी, ठीक, कि एक तो क्या करा था, एक उन्होंने बताया था कि भाई अगर, अच्छा इसको ऐसे समझते हैं, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने ड्रोसोफिला को लिया था, ठीक है, लिया। उसके बाद इन्होंने क्या किया, एक को तो जंगल से एज इट इज उठा लाए थे जैसे कि जैसी वो था, ठीक है। दूसरे को क्या किया था, कृत्रिम तरीके से क्या किया था, उन्होंने लेबोरेटरी में बनाया था, या बोल सकते हैं उसको प्रयोगशाला में बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से इन दोनों को लिया, एक जिसमें नर था, एक क्या थी, मादा थी, ठीक है। और क्या किया गया, उनका संकरण कराया गया, ठीक है। तो वहां पर हमने क्या देखा था, वहां पर हमने देखा था कि क्या देखा था, जब बात किसकी आ रही है, जब बात क्रॉसिंग ओवर की आ रही है, वहां पे जब हम क्रॉसिंग ओवर की बात कर रहे थे, है ना, क्रॉसिंग ओवर की जब बात आई थी तो क्रॉसिंग ओवर में हमने क्या देखा था कि जब उन दो जीन के बीच में क्या थी, दूरी ज्यादा थी। इसको यहाँ पे समझो कि यहाँ पे इस तरीके से हमने दिखाए थे दो गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम्स, ये क्या था हमारा, स्मॉल ए स्मॉल बी, ठीक, इस तरीके से दिखाया गया था। तो हमने यहाँ पर क्या बोला था कि यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो कैसी है, वो ज्यादा है। इस वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्रॉसिंग ओवर हो जाता है, ठीक है, इस तरीके से। और अपना अनुवांशिक जो पदार्थ है इनका, यानी कि जो जेनेटिक मटेरियल है, वो क्या करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। जिस तरीके से ये दोनों क्रोमोसोम यहाँ पे नाच नाच के आपको दिखा रहे हैं। देखो अभी पूरे रेड थे, अब यहाँ ब्लू पोर्शन आ गया और यहाँ पे रेड आ गया। इन्होंने क्या कर लिया, जो उनका जेनेटिक मटेरियल है उसको एक्सचेंज कर लिया है, ठीक है। तो ये बात हमने पुनरावर्तन में यानी कि रिकॉम्बिनेशन में सीखी थी, ठीक है।
चलो, और सहलग्नता में जब यानी कि लिंकेज में हमने क्या बात करी थी कि भाई ये क्या है, दो क्रोमोसोम्स है, कैपिटल ए कैपिटल बी, ये दो जीन्स हैं यहाँ पर। यहाँ पर हमने क्या देखा था यहाँ पर कि भाई इनकी दूरी कम थी, इनकी दूरी क्या थी, कम थी, कम थी। इसका मतलब कि जब यहाँ पर युग्मक बनेगा तो ये जो पोर्शन है ये युग्मक में एज इट इज चला जाएगा, कैपिटल ए कैपिटल बी। यहाँ पर इस तरीके से क्रॉसिंग ओवर के ओवर होने के चांसेस क्या है, बहुत ही कम है या ना के बराबर है, ये हमने अब तक सीखा था, ठीक है। चलो फिर अब इसी स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज हम क्या बात करेंगे। आज हम क्या बात करेंगे भाई, बहुजीनी वंशागति और बहुप्रभाविता, ये दो चीजें हैं जिनके बारे में हम आज की क्लास में सीखेंगे, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। तो जब मैंने क्या बोला बहुजीनी, ठीक है, तो उससे पहले क्या है, संकर पूर्वज संकरण आता है, ठीक है, एक छोटा सा टॉपिक है उसको समझ लेते हैं। तो जब यहाँ पर संकर पूर्वज की बात हो रही है तो यहाँ पर इसको हमने क्या बोला इंग्लिश में, बैक क्रॉस बोला, ठीक। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हम क्या बोलेंगे संकर पूर्वज में कि जो हमारी, हमारी जो प्रथम पीढ़ी होती है ना, प्रथम, प्रथम पीढ़ी, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट जनरेशन भी बोलते हैं या एफ वन जनरेशन बोलते हैं, ठीक है। क्या बोला हमने इसको, फर्स्ट जनरेशन या फिर एफ वन जनरेशन, ठीक है। ये क्या होती है, ये जब निकल कर आती है दो, एक नर और एक मादा के बीच क्रॉस करवाने पे यानी कि संकरण कराने पे, जब हमारी प्रथम पीढ़ी यानी कि एफ वन जनरेशन निकल कर आती है तो क्या होता है, हम्म, तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं कि भाई एक कौन है इसमें, एक शुद्ध प्रभावी जनक होगा, है ना, ठीक है। और दूसरा क्या होगा, दूसरा क्या होगा, शुद्ध अप्रभावी, हमेशा की तरह अप्रभावी जनक, ठीक है। तो दो यहाँ पर आएंगे। अब जब इन दोनों के बीच में क्रॉस होगा, इन दोनों के बीच में क्या होगा, क्रॉस होगा, ठीक है, तो क्या मिलेगा हमको, एफ वन जनरेशन मिलेगी, ठीक है, एफ वन जनरेशन या जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रथम पीढ़ी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है हमारी एफ वन जनरेशन यानी कि प्रथम पीढ़ी। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर क्या हुआ है, संकरण हुआ है, है ना, यहाँ पे क्या हुआ है, संकरण हुआ है, ठीक। अब यहाँ जब संकरण हुआ है, यहाँ जो निकल कर आया है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो एफ वन जनरेशन का संकरण है, इसका संकरण जो है इसी के जनक के साथ होगा, ठीक है, इसी के जनक के साथ, जनक के साथ कराते हैं। चलो समझते हैं थोड़ा सा इसको एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि जनक है हमारे पास, ये रहा हमारा जनक यानी कि पेरेंट। जनक में कौन है हमारे पास, हाँ नर और मादा, ठीक है, ये रहा नर बीच में लाइन कर देते हैं, ठीक है। ये रहा नर और ये रही मादा। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या बोला, एक शुद्ध प्रभावी जनक है, ठीक है, और दूसरा क्या है, शुद्ध अप्रभावी, यानी कि एक अपने आप को दिखाएगा, शो करेगा, और दूसरा क्या करेगा भाई, नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या बोला, चलो करवा देते हैं, एक प्रभावी और एक अप्रभावी। हम्म, इसको ऐसे नहीं लिखते, चलो एक काम करते हैं, यहाँ पे हम प्रभावी और अप्रभावी ही लिखते हैं जैसे लिखा है, ठीक है, कि भाई ये क्या है, प्रभावी जनक है, ये क्या है, अप्रभावी, ठीक है। तो प्रभावी में हमारे पास क्या था, कैपिटल टी कैपिटल टी, अप्रभावी में स्मॉल टी स्मॉल टी। अब जब इन दोनों के बीच क्रॉस हुआ तो हमको मिला कैपिटल टी स्मॉल टी। ये क्या था हमारे पास, ये लंबा पौधा था, ठीक है, किसके हिसाब से, मेंडल जी के हिसाब से। क्या था ये, लंबा पौधा था मेंडल जी के हिसाब से। अब यहाँ पे क्या हुआ, जब हमारे पास ये आ गया, चलो पुनेट स्क्वायर करवाते हैं, अब ये लो पुनेट स्क्वायर करवा लेते हैं। हमने क्या बोला इसको कि ये जो एफ वन जनरेशन है, ये क्या है हमारी एफ वन जनरेशन, यानी कि प्रथम पीढ़ी, इसका संकरण किसके साथ कराना है, इसी के जनक के साथ कराना है, ठीक। चलो इसके साथ कराते हैं, तो हमारे पास क्या आया भाई, कैपिटल टी कैपिटल टी, हम्म, और कैपिटल टी स्मॉल टी, यही आया था क्योंकि यहाँ कैपिटल टी स्मॉल टी आया था। पहला जनक क्या था, कैपिटल टी कैपिटल टी था यहाँ पे, है ना, ठीक है। पहले हमने इसके साथ कराया, पहला वाला ये किसके साथ है, इसके साथ है। हमको क्या मिल गया यहाँ पे, कैपिटल टी कैपिटल टी मिला, इन दोनों ही करा के, capital T capital T, capital T small T और कैपिटल टी स्मॉल टी। तो यहाँ ये जो संतति आई, यहाँ पर जो संतति हमको मिली है वो कैसी है, लंबी है, है ना, क्योंकि सब में कैपिटल टी आ रहा है, सब में कैपिटल टी आ रहा है ना, तो यहाँ संतति कैसी मिली हमको, लंबी मिली। चलो अब अभी तो हमने इसके साथ कराई, अब इसके साथ कराते हैं, ठीक है। तो ये इसके साथ कराएंगे तो क्या मिलेगा हमको, यहाँ क्या आया, स्मॉल टी स्मॉल टी, यहाँ कैपिटल टी और स्मॉल टी। इसकी इसके साथ कराई, पहले इसकी इसके साथ कराई थी, अब इसकी इसके साथ कराएंगे, है ना। चलो क्या मिला, ठीक है, इन दोनों ही कराई, ठीक ठीक है, यही मिला हमको, है ना, capital T small T capital T small T small T small T small T small T, यहाँ पे ये आ गया हमारे पास, ठीक। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर 50% जो बने, क्या बने, बौने बने, बौने पौधे, जिनमें क्या था, स्मॉल टी स्मॉल टी था, ठीक है। तो यहाँ पर 50% बौने बने, ठीक, क्लियर इतना। और यहाँ क्या थी संतति, लंबी थी क्योंकि सब में कैपिटल टी था। इतनी बात सब बच्चों को समझ में आई है ना? जल्दी से बता दो कि यहाँ तक किसी को समझने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई है? हाँ, हमने यहाँ बोला एफ वन जनरेशन में संकरण कराएंगे किसका, कि भैया ये जो एफ वन जनरेशन आया है इसका इसके जनक के साथ, पहला शुद्ध प्रभावी के साथ, दूसरा अशुद्ध प्रभावी के साथ, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर? जल्दी से थम्स अप करके बता दो कि हाँ क्लियर हो गई है, तो आगे बढ़ाते हैं इसको। हाँ बताइए, क्योंकि भाई ये क्या थी हमारी, ये अप्रभावी संतति, ये अप्रभावी जनक था, वो क्या था प्रभावी, हमने लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये था हमारा बैक क्रॉस, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे एक और चीज जान लो कि ये जो बैक क्रॉस है, ठीक है, ये जो बैक क्रॉस है ये क्या है, क्या है ये? हाँ अरे भाई यही तो संकर पूर्व संकरण है, बैक क्रॉस। <coughs> सॉरी, चलो फिर देखते हैं ये लाइन क्या कह रही है हमसे। ये कह रही है कि इसकी खोज हेमलॉन तथा उसके सहयोगियों ने करी थी, ठीक। एफ वन पीढ़ी का संकरण यहाँ पर प्रभावी सं-, संकरण प्रभावी या अप्रभावी जनक के साथ क्रॉस कराया जाता है, तो उसे संकर पूर्वज संकरण कराया जाता कहते हैं। यानी कि क्या है कि जो पूर्वज था, है ना, जो पूर्वज था उसी के साथ, उसी के साथ क्या कराया है, संकरण कराया है। किसका, प्रथम पीढ़ी का, है ना, प्रथम पीढ़ी का, ठीक है ना। इतनी बात सबको क्लियर? चलो हाँ, अब आता है परीक्षण, ठीक है। अब क्या है हमारे पास, परीक्षण क्रॉस। तो यहां पर क्या होता है, जब एफ वन जनरेशन का संकरण, यहां पर क्या होता है, जो एफ वन जनरेशन, यहाँ पे क्या है, जो एफ वन जनरेशन है, जिसको हमने क्या बोला, प्रथम पीढ़ी, प्रथम पीढ़ी या फिर एफ वन जनरेशन, ठीक है। इसका क्या हो रहा है, इसका संकरण हो रहा है। किसके साथ संकरण हो रहा है, उसके शुद्ध अप्रभावी जनक के साथ, ठीक है। यहां पर परीक्षण क्रॉस क्या कहलाता है कि जो एफ वन जनरेशन यानी कि जो प्रथम पीढ़ी है उसका संकरण उसके शुद्ध अप्रभावी जनक के साथ कराया जाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, परीक्षण संकरण, ठीक है, यानी कि टेस्ट क्रॉस बोलते हैं, ठीक है। चलो यहाँ पर देखते हैं और समझते हैं। यहाँ पे लिया हमने जनक, ठीक है, जनक क्या है हमारे, हाँ एक प्रभावी है, प्रभावी कौन सा है हमारे पास? कैपिटल टी कैपिटल टी, ठीक। एक अप्रभावी है, अप्रभावी क्या है? स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक। अब इन दोनों का जब संकरण कराया है, इन दोनों का संकरण करा के हमको क्या मिला? कैपिटल टी स्मॉल टी मिल गया हमको, ठीक है। और ये क्या निकली हमारी एफ वन जनरेशन, जिसको हमने क्या बोला? प्रथम पीढ़ी बोला, है ना। तो यहाँ पर ये जो प्रथम पीढ़ी आई है ये क्या है? सारे के सारे लंबे पौधे हैं, लंबे पौधे हैं, ठीक है। सारे के सारे क्या है? लंबे पौधे हैं। चलो इनका क्या करते हैं, एक क्या करते हैं, पुनेट स्क्वायर बना देते हैं, है ना। लो जी, पुनेट स्क्वायर बना दिया, ठीक। अब हमारे पास क्या है यहाँ पर, हम अप्रभावी की बात कर रहे हैं ना, तो स्मॉल टी स्मॉल टी इसके साथ करवाते हैं, हम्म, स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। यहाँ क्या है? कैपिटल टी स्मॉल टी। तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास क्या आ गया कि भाई हमने क्या बोला, ये जो फिफ्टी परसेंट है, हम्म, ये जो फिफ्टी परसेंट है ये क्या है? लंबे हैं, और ये जो फिफ्टी परसेंट है ये क्या है? बौने हैं, है ना। ये फिफ्टी परसेंट क्या थे? लंबे थे, और ये फिफ्टी परसेंट क्या है? बौने थे। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि भाई ये जो परीक्षण संकरण है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्रॉस यानी कि संकरण किसके साथ होता है, किसके साथ होता है? उसके शुद्ध अप्रभावी जनक के साथ होता है, ओनली एंड ओनली। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है तो मुझे बताओ, ताकि हम क्लास को आगे बढ़ाएं। और मुझे नहीं लगता है कि इसको समझने में जरा भी दिक्कत हुई होगी, बहुत अच्छे से बहुत इजी तरीके से एक एक लाइन आपको समझाई जा रही है, तो कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है। क्लियर इतनी बात? चलो फिर बच्चा लोग आगे बढ़ जाते हैं इसी बात पे और देखते हैं कि ये टेक्स्ट हमसे क्या कहना चाह रहा है। हम्म, चलो आ जाओ। तो ये क्या कह रहा है कि भाई जो संकरण होता है वो शुद्ध अप्रभावी जनक के साथ कराया जाता है, जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। हम्म, तो यहाँ 50% अप्रभावी लक्षण वाली संतति उत्पन्न होती है, ठीक। जो क्या है, जो बौनी है, है ना, जो क्या है, बौनी है, और इसी को परिसं-, पर, परीक्षण संकरण कहते हैं। चलो उफ, अब हमारे पास आता है भाई बहुजीनी वंशागति और प्रभाविता। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, इसको समझने में मजा आएगा अगर प्यार से और अच्छे से पढ़ोगे तो, ठीक। चलो इसी बात पे शुरू कर देते हैं। तो भाई बहुजीनी का मतलब क्या होगा? पॉलीजेनिक, ठीक है, बहुजीनी, ठीक है, इसको क्या बोला हमने? Polygenic, polygenic, polygenic inheritance.
पॉलीजेनिक INHERITANCE, ठीक है, इसको हमने क्या बोला, पॉलीजेनिक INHERITANCE, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। वही अगर मैं बहुप्रभाविता की बात करती हूँ, इसको हमने क्या बोला, ये है प्लियोट्रॉपी, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, अगर मैं बहुजीनी का मतलब क्या है, देखो नाम से पता चल रहा है, बहुजीनी यानी कि बहुत सारे जीन, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, अगर मैं कहूँ एक लक्षण है, ठीक है, ये क्या है, एक लक्षण है, तो मैं क्या कहूँगी यहाँ पर इस लक्षण के लिए क्या है, एक इस एक लक्षण के लिए बहुत सारे जीन क्या है, जिम्मेदार है। Gene one, gene two, gene three, four, अरे बाप रे, फाइव, सिक्स, सेवन। तो यहाँ क्या है कि एक ही लक्षण के लिए इतने सारे जीन ये जिम्मेदार हैं। ये सब क्या है, जीन, ठीक है, ये क्या है, जीन है, ये सारे के सारे, कि ये सारे के सारे जीन मिलके एक लक्षण दिखाते हैं। यहाँ पर ये मतलब है इसका, ठीक है, कि यहाँ पे क्या है, लक्षण एक है लेकिन लक्षण एक है लेकिन जीन क्या है, अनेक है, ठीक है, इतनी बात क्लियर। जीन एक है लेकिन लक्षण अनेक है। वहीं अगर मैं प्लियोट्रॉपी की बात करती हूँ तो यहाँ पे हमने क्या बोला कि यहाँ पे जीन एक होगा, यहाँ पर क्या है, यहाँ पे मैं जीन लेती हूँ तो ये जीन क्या है, जीन एक है यहाँ, ठीक है, और इस एक जीन के लिए क्या है, इस एक जीन के लिए अलग-अलग लक्षण है, ठीक है, क्या है, अलग-अलग लक्षण निर्धारित करते हैं एक जीन को। लो, अलग-अलग लक्षणों को निर्धारित करता है ये एक जीन, ये अलग-अलग लक्षण है, इनको ये एक जीन क्या करता है, निर्धारित करता है। यहाँ क्या है, एक लक्षण को इतने सारे जीन निर्धारित कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक जीन क्या कर रहा है, अलग-अलग लक्षण निर्धारित कर रहा है, ठीक है, इतनी बात क्लियर। चलो ठीक है, यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या समझना है कि एक लक्षण को निर्धारित करने वाले हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, एक लक्षण को निर्धारित करने वाले जीन की, जीन की संख्या संख्या ज्यादा होती है। ठीक है, कि एक लक्षण को प्रभावित करने वाले जीन की संख्या ज्यादा होती है यहाँ पर। ठीक है, इतनी बात क्लियर। वहीं अगर मैं यहाँ पे लिखूंगी तो क्या लिखूंगी, यहाँ लिखूंगी भाई, क्या लिखूंगी भाई, अलग अलग लक्षणों को निर्धारित करता है एक जीन। ठीक है, क्लियर इतनी बात? हम्म, कि यहाँ जीन अनेक है लेकिन यहाँ एक जीन है। ठीक, इतनी बात सबको याद रखनी है। अब आगे भी यहाँ क्या समझते हैं, स्टार मार्क करके बता देती हूँ कि भाई अलग अलग जीन एक ही लक्षण को निर्धारित करते हैं। ठीक है, यहाँ पर क्या है कि देखो इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना कि मैम ने क्या है क्या नहीं है। अब अगली बार आप पूछोगे नहीं बिल्कुल भी, क्योंकि बहुत अच्छे से देखो आसानी से एक एक चीज यहाँ पे समझा रही हूँ, तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे आप लोगों को डाउट होना चाहिए जरा सा भी। ठीक है ना। हम्म, तो हमने क्या बोला यहाँ पर कि मेंडल जी के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या चल रहा था कि उन्होंने एक लक्षण दिया था कि ऊंचाई, ठीक है, ऊंचाई लक्षण था उनका। अब यहाँ पर क्या देखा था हमने कि भाई जनरेशन टू जनरेशन क्या हो रहा था, ये आगे जाते हैं लक्षण, ये लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी आगे जाते हैं। हमने क्या देखा लक्षण के हिसाब से कि भाई एक लंबा था एक बौना था, है ना, ऊंचाई में अंतर दिख गया ना, एक लंबा था एक बौना था, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ कि लक्षण क्या है, एक है, लेकिन उसको ये एक लक्षण है ना, ये लक्षण एक है, अलग अलग जीन एक ही लक्षण को यहाँ पर क्या कर रहे हैं, निर्धारित कर रहे हैं। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। देखो अब टेक्स्ट है, टेक्स्ट समझते हैं कि मेंडल के अध्ययन में मुख्यतः उनकी विशेष को यानी लक्षण का वर्णन किया गया था, जिनके स्पष्ट विकल्पी रूप होते हैं, जैसे कि पुष्प का रंग जो रंग, जो या तो बैंगनी होता है या श्वेत होता है। वहां पर हमने दो रंग देखे थे, एक तो बैंगनी देखा था, एक श्वेत देखा था। परंतु यदि आप अपने आसपास चारों ओर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसे अनेक लक्षण हैं जो उतने स्पष्ट नहीं है तथा प्रवणता में फैले हुए हैं। क्लियर नहीं है लेकिन हर जगह फैले हुए हैं। जैसे मनुष्य में हमें केवल लंबे अथवा बौने लोगों के दो विभक्त स्पष्ट दृष्टिगत नहीं होते हैं, परंतु हमें ऊंचाई के सभी संभावित प्रयास मिलते हैं। यानी कि उसका क्या मिलते हैं कि जैसे इसमें बोला कि दो ही तरीके, या तो लंबे या बौने, ऐसा कहा था। लेकिन क्या होता है भाई, ऐसा थोड़ी कि सारे के सारे लंबे हैं और सारे के सारे बौने हैं, नहीं ना, उनके बीच की लंबाई के लोग भी मिलते हैं। जैसे कि मेरी हाइट मीडियम है, ऐसा बहुत है कि भाई हो सकता है मुझसे ज़्यादा लंबी लड़कियां हों, है ना, हैं भी बहुत बहुत लंबी, और ऐसा भी है कि मुझसे कम हाइट की लड़कियां भी हैं। तो क्या है कि उन्होंने कहा था या तो लंबा होगा या बौना होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। लंबा और बौनों के बीच में हम बेचारे हम जैसे भी हैं, जिनकी हाइट की आती है उनके बीच के हैं हम, कि भाई अपने से लंबों से हम ऐसे बात करते हैं, अपने से जो कम हाइट के हैं उनसे ऐसे बात करते हैं, है ना। और कुछ ऐसे भी हैं जिनसे हम ऐसे करके बात करते हैं जो हमारी हाइट के हैं। अब ये जो लक्षण है सामान्यतः तीन अथवा अधिक जीनों द्वारा नियंत्रित करते होते हैं, इन्हें बहुजीनी लक्षण कहते हैं। क्लियर इतनी बात? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब इसका आ गया उदाहरण। हम्म, इसका उदाहरण समझो। तो इसका उदाहरण मैं क्या बताऊंगी आपको, हाँ इसका उदाहरण हम क्या लेते हैं, एग्जाम्पल लेंगे त्वचा का रंग। त्वचा का रंग इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। त्वचा का रंग कैसा है कि भैया एक तो क्या है, क्या है, गोरा है, ठीक है, एक काला है, और इन दोनों के बीच में एक और हम जैसे गेहूं या सांवले रंग वाले लोग आ जाते हैं, है ना। तो ये क्या है, सांवला है, ठीक है, ये क्या है, सांवला है। तो यहाँ पर क्या है, इन तीनों चीजों के लिए क्या है, कुछ पर्टिकुलर जीन्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, जो इनको निर्धारित करते हैं कि कौन गोरा है, कौन काला है, कौन सांवला है। ये कहते हैं ना कि ये तो भगवान की देन है, भगवान ने ऐसा बनाया है। नहीं भाई, ये हमारे जीन्स है, ठीक है, वो इसको निर्धारित करते हैं कि हम गोरे रहेंगे, सांवले रहेंगे, काले रहेंगे। समझ गए? हाँ, हम सब भगवान की देन है, बेशक हम सब भगवान की देन है, ठीक है, लेकिन ये जो चीज़ है वो हमारे ऊपर डिपेंड कर रहा है, हमारे शरीर में क्या हो रहा है, ये बेसिकली वो होता है, ठीक है। तो ये साइंस है, इसको समझो, ठीक है ना। चलो, तो अगर मैं गोरा बोलती हूँ, है ना, तो गोरा जो होता है, तो गोरे में क्या जीन आ जाएगा हमारे पास। चलो अच्छा, पहले एक एग्जाम्पल लो, चलो काला, ये लो काला है, तो काले के पास क्या जीन्स आएंगे भाई, तीन जीन्स होते हैं, एक होता है ए, बी और सी। ये क्या होता है, जीनी संरचना होती है, यानी कि जीन स्ट्रक्चर होता है ये, ठीक। यहाँ देखो क्या बोला हमने, तीन अथवा अधिक जीनों द्वारा नियंत्रित होती है। हम्म, तो हमने क्या कहा, हमारे पास क्या है, तीन जीनी संरचना है, तीन जीन स्ट्रक्चर है हमारे पास, ए बी सी। तो अगर मैं काले की बात कर रही हूँ तो काले में क्या होगा, काले की बात कर रही हूँ तो capital A capital A, capital B capital B और कैपिटल सी से कैपिटल सी, ठीक है। ये सभी क्या होंगे, पेयर्स में आ जाते हैं, पेयर्स में होते हैं, ठीक। यहाँ क्या है, यहाँ पर तीन तो जीन है, एक दो तीन, यहाँ क्या है, तीन तो जीन है, प्लस इसका जो स्वरूप क्या है, इसका जो स्वरूप है वो क्या है, कैपिटल है, ठीक है, यानी कि ये सब क्या है, कैपिटल में है, कुछ भी स्मॉल नहीं है यहाँ पे। तो ये जो ऐसा रंग बनेगा, capital A capital A capital B capital B capital T capital C, तो ये कैसा बन गया भैया, काला रंग, जिसमें सारे के सारे जीन क्या है, कैपिटल है, वो कैसा बन गया, काला रंग बन गया। ठीक है, क्लियर इतनी बात। चलो इसको आगे बढ़ते हैं। ये देखो, दिख रहे हैं आपको इस तरीके से कितने सारे कलर्स हैं, कितने सारे कलर हैं, और हर एक हाथ दूसरे हाथ से अलग है, सारे रंग अलग अलग है, चाहे थोड़ा बहुत डिफरेंस हो इनमें, माइन्यूट सा डिफरेंस हो, लेकिन सब में अलग अलग डिफरेंस है। ठीक है, सब में डिफरेंस है, है ना। हाँ हम्म, चलो यहाँ तो ये आ गया। हाँ, अब मैं अगर बोलूं कि गोरे की बात करूं, यहाँ पर एक पेज जोड़ लेते हैं, चलो यहाँ पर एक पेज जोड़ लेते हैं। लो, अब अगर मैं गोरे की बात करती हूँ, है ना, ये क्या आ गया, गोरा। गोरे की बात करूंगी तो यहाँ क्या जीन आ जाएंगे, यहाँ पे गोरे में जीन क्या आ जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल जो काला रंग है उसका उल्टा हो गया है, जो काला रंग है, काला रंग का उल्टा होता है यहाँ पर, ठीक है ना, काले रंग का यहाँ क्या हो गया, उल्टा हो गया। वही अब अगर मैं सांवला रंग लेती हूँ, सांवला रंग लेते हैं तो सांवले में क्या है, सांवला क्या है, इन दोनों का मिक्स है, ना तो गोरा है और ना काला है। ठीक है, जैसे हम ना तो गोरे हैं ना काले हैं, हमें बीच में अटका दिया गया है, है ना। तो यहाँ क्या है, हमारे पास क्या है, आधे गुण तो काले वालों के आ गए और आधे गुण सफेद वालों के आ गए, गोरे वालों के आ गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया भाई, capital A small A, capital B small B, capital C small C. ठीक, तो ये क्या है, सारे मिक्स्ड जीन्स हैं। यहाँ पर क्या है, मिक्स्ड जीन्स होंगे यहाँ। ठीक है, इतनी बात क्लियर सबको, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, टू की पावर एन करके यहाँ पर इस तरीके से चार जीन, ठीक है, होंगे अगर, ठीक है, तो क्या होगी, तो दो की पावर चार। ठीक है, तो यहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं कि अगर चार जीन होंगे तो यहाँ पर चार जीन में क्या है, दो की पावर चार होगी। कि कैसे होगी ये समझो कि भाई two into two into two into two, ठीक है, इक्वल टू एट। जब इसका क्या कराएंगे हम, स्वयं परागण कराएंगे, स्वयं परागण करा दिया हमने तो हमारे को क्या मिला, सिक्सटी फोर टाइप्स के कलर मिले।
64 टाइप के कलर मिले हमें, ठीक है। क्लियर इतनी बात? हमने क्या बोला कि टू की पावर एन है यहाँ पर, है तो यहाँ पर टू की पावर क्या है, फोर है, इसका मतलब फोर है, इसका मतलब ये एन क्या है, ये है चार जीन है ये, ठीक है, चार तरीके के जीन है अगर ऐसे तो है ना कि टू की पावर फोर, हम्म, टू की पावर फोर इस तरीके से, ठीक है ना। अभी समझ में आ गया? कभी सोचो कि मैम ये क्या लिख रही है, तो चार का मतलब क्या है कि एन का मतलब वहां पर चार जीन है, ये ये क्या है, चार जीन है, ठीक है। हम्म, चलो अब देखो बहुजीनी वंशागति, मात्रात्मक वंशागति, ठीक है। तो वही हमने क्या बोला कि जितने ज्यादा जीन होंगे, ठीक है, तो जितने ज्यादा जीन होंगे उतने ज्यादा क्या होगा, काला रंग बनेगा, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं कि जितने ज्यादा जीन होंगे, जितने ज्यादा जीन होंगे तो क्या होगा, सारे ब्लैक, सारे ब्लैक होंगे, ठीक है। तो चलो अब ये जो कलर होता है इसको निर्धारित कौन करता है? अगर मैं स्किन कलर की बात करती हूँ, स्किन कलर की बात करती हूँ तो इसको ये वन मार्क में आ सकता है कि स्किन का कलर, त्वचा का रंग कौन निर्धारित करता है, ठीक है। तो स्किन कलर की बात करती हूँ तो भैया इसको निर्धारित कौन करता है, इसको निर्धारित करता है हमारा मेलेनिन, ठीक है, मेलेनिन, ठीक है। और यही जो ब्लैक कलर है ये मेलेनिन जो है ज्यादा होने की वजह से आ जाता है। ये जो ब्लैक कलर है, ये जो मेलेनिन है, यही सारा काम बिगाड़ देता है जिनका रंग काला होता है उसमें, ये क्या है, उनके शरीर में ज्यादा बनने लग जाता है, ठीक है। तो हमारे शरीर का जो रंग है वो कौन बनाता है, मेलानिन बनाता है, ठीक। चलो ये मेलानाइन है, हम्म, ये क्या होता है, ये बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होता है, बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होता है तो ये काला रंग बनाता है, ध्यान रखना यहाँ पर, ठीक है। देखो इसको समझते हैं ऐसे, अगर मैं काला रंग बोलूं तो काले रंग में क्या है हमारे पास, A A B B C C. यहां पर क्या है, बहुत ज्यादा अमाउंट में मेलानिन बन रहा है। यहाँ पे क्या है, बहुत ज्यादा अमाउंट में या मात्रा में क्या बन रहा है, मेलानाइन, मेलानाइन प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। इसी वजह से क्या है, जब मेलानाइन ज्यादा प्रोड्यूस हो जाता है तो क्या होता है, रंग काला हो जाता है, ठीक। अब अगर मैं गोरा बोलूं, ठीक है, गोरा बोलती हूँ तो गोरे में क्या है हमारे पास, ये गोरे में था हमारे पास। यहाँ पे क्या है, कोई भी कैपिटल जीनी संरचना नहीं है या जीन स्ट्रक्चर नहीं है, है ना। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, मेलानाइन जो है, इसका मतलब यहाँ पे मेलानाइन बहुत कम बन रहा है, बहुत कम बन रहा है। ठीक है, ठीक है जी। अब आता है सांवला रंग, है ना, हमारा रंग सांवला रंग आ गया भाई। अब हमने क्या कहा, जो सांवला रंग है वो क्या है, हम बेचारे ना तो बहुत ज्यादा गोरे हैं ना काले हैं, हम बीच में आते हैं, हम इन दोनों के क्या है, मिक्स ब्रीड हो गई हैं हम, है ना, मिक्स्ड ब्रीड हो गए हैं इनके हम। तो मिक्स ब्रीड यानी कि ये आ गया हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर क्या है, हाँ यहाँ पे क्या है, मिक्स है ना, यहाँ पर क्या है, सांवले रंग में मिक्स्ड है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या है, बहुत कम बन रहा है, बहुत बहुत कम बोल सकते हैं। हाँ बहुत, ये जो बहुत कम यहाँ पे था ना उससे भी कम, हम्म बहुत कम मतलब कुछ अमाउंट में, इसको लिख देते हैं कुछ अमाउंट में, बहुत कम तो नहीं लिख सकते, कुछ अमाउंट में, कुछ मात्रा में बन रहा है। क्योंकि जो गोरे वाले हैं, गोरे वालों में क्या है, हम्म गोरे वाले में तो बहुत कम बन रहा है ना, लेकिन जो सांवले हैं उनका जो है, जो गोरे वाले हैं उनसे तो ज्यादा ही बन रहा है, है ना। हम्म ठीक है, इतनी बात क्लियर सबको, है ना। चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो इस तरीके से रंग में अंतर होता है, बालों में अंतर होता है और आंखों में भी अंतर होता है। आप बहुत ही आसानी से अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, रंग में अंतर होता है, बालों में अंतर है, हम्म और आंखों में भी अंतर होता है। ऐश्वर्या राय की आंखें देखिए कितनी खूबसूरत है, है? या टार्जन जो, टार्जन द वंडर कार, क्या नाम था उस हीरो का, मैं तो नाम भी भूल गई हूँ, नाम याद नहीं आ रहा मुझे उसका, बड़ा स्मार्ट सा हीरो था, है ना। हाँ, और तब भी नाम याद नहीं आ रहा है, बताओ। तो उसका क्या था कि भाई उसकी आंखें देखिए, उसकी भी कितनी कितनी खूबसूरत सी आंखें हैं, टार्जन द वंडर कार, है ना। वो उसमें क्या था, अजय देवगन का बेटा बना हुआ था, है ना। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं भैया। तो भाई अनेक जीनों के शामिल होने के अतिरिक्त बहुजीनी वंशागति में पर्यावरण के प्रभाव को भी परखा जाता है। ठीक है, मानव त्वचा का रंग इसका एक अन्य उदाहरण है। हम अपना एग्जाम्पल ले सकते हैं एक। त्वचा के साथ साथ हम बालों के कलर भी देख सकते हैं, आंखों के कलर भी देख सकते हैं। हम्म? बहुजीनी जो लक्षण होते हैं फिनोटाइप में प्रत्येक अलील का अपना योगदान होता है, यहाँ पर होता है।
ठीक, मतलब प्रत्येक अलील का प्रभाव क्या है, एक दूसरे से अलग है। इसे भली भांति समझने के लिए आइए कल्पना करें कि जीन एबीसी मनुष्य के, मनुष्य में त्वचा के रंग के लिए उत्तरदायी है। तो देखो यहाँ ऑलरेडी हम ये सब कुछ समझ चुके हैं, तो बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना, ठीक है ना, है ना, होना भी नहीं चाहिए। कभी बोलो कि मैम समझ में नहीं आ रहा है, बिल्कुल मार लगेगी वरना। हाँ, अब आता है हमारे पास बहुप्रभाविता। हाँ, तो चलो पहले थोड़ा सा बहुप्रभाविता समझ लेते हैं। बहु मतलब बहुत, बहुत सारे, प्रभाविता मतलब प्रभाव, है ना। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं कि जीन एक, यहाँ क्या लिख सकते हैं हम, जीन एक है ना, और उसके लक्षण अनेक, ठीक है, जीन एक लक्षण अनेक, ठीक है ना। चलो इसको कैसे समझते हैं हम, एग्जाम्पल लेते हैं बॉडी में टायरोसिन का। हम्म, कि टायरोसिन हमारी बॉडी में होता है, टायरोसिन। देखो इसको समझ लेना, ये इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर देती हूँ, जो चीज इंपॉर्टेंट होती है वहाँ स्टार मार्क कर देती हूँ। ये क्या होता है, ये एक अमाइनो एसिड होता है, अमाइनो एसिड या अमाइनो अम्ल बोल लो, ठीक है। तो यहाँ क्या हुआ, ये हमारी बॉडी में ना बहुत सारे काम करता है। ये क्या करता है, हमारे शरीर में बहुत सारे काम करता है ये, ठीक है ना, करता है बहुत सारे। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, जैसे कि क्या कर रहा है ये, हम्म, आ, हमारे ब्रेन में काम करता है, मतलब हेल्प करता है मस्तिष्क में, है ना, मस्तिष्क, आ, मस्तिष्क, मस्तिष्क में कार्य करता है ये हमारे। और क्या काम करता है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में करता है, यानी कि पाचन तंत्र में, ठीक है, पाचन तंत्र में कर रहा है। और क्या कर रहा है, हमारे हॉर्मोन्स में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या है, एक इंपॉर्टेंट काम इसका और भी है, वो क्या है, मेलानिन, मेलानाइन, मेलानाइन बोलो, मेलानिन बोलो, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, चलो, तो ये इतने सारे काम करता है, लेकिन सवाल आता है कि भाई ये बनता कैसे है, है ना। सवाल क्या आया, ये क्या है, बनता कैसे है, ठीक है। सारी चीजें समझ गए हम, ये, ये, ये काम कर रहा है, लेकिन सवाल है भाई ये बनता कैसे है। हम्म, तो ये क्या होता है, हमारे शरीर में क्या है, फिला-, फिनाइल एलेनाइन, हम्म, अलग कलर से लिख देते हैं, फिनाइल एलेनाइन, फिनाइल एंड फिनाइल एलेनाइन, ये क्या है, हमारी बॉडी में होता है। क्या बॉडी में होता है, ठीक है। अच्छा, इसको ना पीछे लिखते हैं, एक अगले पेज पे लिखते हैं ताकि आपको समझ में आए, क्योंकि एक अच्छा सा फ्लो चार्ट बना के समझा देते हैं इसको ताकि आपको समझने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। फिर से एक पेज लेना पड़ेगा क्या? हम्म, चलो जी ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पेज ही तो लेना है। फिनाइल, फिनाइल, हाँ बोलने में भी ऐसा हो जाता है ना एकदम से कभी कभी, हाँ, कि हमारी बॉडी में क्या होता है, फिनाइल, आ, फिन, हम्म, फिनाइल एलेनाइन, ये क्या होता है, हमारी बॉडी में होता है, ठीक है। ये क्या होता है, हमारी बॉडी में होता है। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जब टूटता है, ये जब टूटता है, है ना, टूटता है, कैसे टूटेगा, एंजाइम की वजह से। तो यहाँ लिख देते हैं एंजाइम की वजह से। एंजाइम कौन सा है यहाँ पर, एंजाइम है फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सीलेज, ठीक है, कौन सा है, फिनाइल एलेनाइन हाइड्रोक्सिलेज, ये एक एंजाइम है, इसकी प्रेजेंस में ये फिनाइल एलेनाइन टूटता है, ठीक है, टूट गया, चलो ये हमारे शरीर में। अब जब ये टूट जाता है, हम्म, इस एंजाइम की प्रेजेंस में जब ये टूटता है तो क्या होगा, बॉडी के काम स्टार्ट हो जाते हैं। यहाँ पर बॉडी के जो काम हैं या कार्य हैं वो क्या हो गए हैं, स्टार्ट होते हैं इसके टूटने पे, ठीक है। इसके टूटने पे ही क्या होते हैं, हमारे शरीर में जो काम हो रहे हैं इसके टूटने पे ही होते हैं। आगे समझ में, जितने भी मैंने पीछे काम बताए थे ये इसके टूटने पे होते हैं, ठीक। लेकिन सवाल आता है कि अगर ये टूटा नहीं तो क्या, अगर ये टूटा नहीं तो क्या, हाँ, अगर ये टूटा नहीं तो क्या होगा? ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका आ सकता है, ये जो क्वेश्चन है आपका आ सकता है कि अगर ये जो फि-, फिनाइल एलानाइन है ये हमारे शरीर में नहीं टूटता है तो क्या होता है। आपके एक नंबर में या दो नंबर में ये सवाल फंस जाता है कभी-कभी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जब ये नहीं टूटता है तो क्या होगा, बताओ जल्दी, कौन बताएगा? जब ये नहीं टूटेगा तो क्या होगा? हम्म, जब ये नहीं टूटा तो क्या होगा बताओ? जब ये नहीं टूटा इसका मतलब कि भाई क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये कहाँ जमा हो जाएगा, ब्रेन में जमा हो जाता है, ब्रेन में जमा हो जाता है, जमा हो जाता है, ठीक है। और जो सारे काम होते हैं ना, और जो सारे काम हैं हमारे शरीर में, जो सारे काम है हमारे शरीर में क्या होते हैं, वो सब रुक जाते हैं या धीरे हो जाते हैं, या धीरे हो जाते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ भाई एक बहुत ही बुरी चीज हो जाती है, सारे काम रुक जाएंगे या धीरे हो जाएगा, ये तो ठीक है, ये तो ठीक है, इसके साथ साथ एक रोग भी हो सकता है, इसके साथ साथ एक रोग भी हो सकता है। और कौन सा है वो रोग? वो रोग है फिनाइल कीटोनूरिया, ठीक है, फिनाइल केटोनूरिया ये रोग है। तो आपसे पूछ सकते हैं कि भाई फिनाइल एलानाइन के ना टूटने पर कौन सा रोग हो जाता है या कौन सा रोग हो सकता है, ठीक है। तो हमारा जवाब क्या होगा, फिनाइल केटोनूरिया, करेक्ट। इतनी बात क्लियर सबको? चलो वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। देखो ये है, इस तरीके से बीमारी हो जाती है। ये एक फोटो है किसी भी बच्चे की, एक्स वाई जेड नहीं मालूम, ठीक है। तो इस तरीके से वो बच्चा दिखने लग जाता है, बच्चा है बड़ा है जो भी है वो इस तरीके से दिखेगा। थोड़ा समझ लेते हैं कि मनुष्य में होने वाली फिनाइल केटोनूरिया व्याधि यानी कि जो परेशानी है, रोग है, इसका एक उदाहरण है, ठीक। यह रोग फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज नामक एंजाइम के लिए उत्तरदायी जीन में उत्परिवर्तन के कारण होता है, ठीक। अब यह अनेक दृश्य प्रारूपिक लक्षणों को मानसिक मंदन वाले, अ, मानसिक मंदन या बालों के कम होने तथा त्वचीय रंजन द्वारा अभिव्यक्त होता है, ठीक है। क्लियर इतनी बात? यहाँ पर क्या हो रहा है, क्या बोला है, रोग कैसे हो रहा है, फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सीलेज नामक एंजाइम के लिए उत्तरदायी जीन के में क्या हो रहा है, उत्परिवर्तन हो रहा है, या फिर कह सकते हैं म्यूटेशन हो रहा है, ठीक है, तो उस वजह से हो रहा है। यहाँ पे क्या है, बहुत सारे लक्षण देखने को मिलते हैं कि भाई मानसिक रूप से क्या है, बच्चा बीमार हो गया है, या मेंटली रिटार्डेड, मतलब क्या बोलेंगे उसको कि कमजोर है मानसिक रूप से, ठीक है, या फिर उसके बाल कम होने लग जाते हैं, है ना। या ऐसा मत समझ लेना कि अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपको भी रोग हो गया है, ऐसा नहीं है, ठीक है। हाँ बिल्कुल कंफ्यूजन मत रख लेना कि भैया मेरे बाल भी तो झड़ रहे हैं, हैं मेरे बाल भी तो कम हो रहे हैं, तो भाई झड़ सबके बाल रहे हैं, परेशानी परेशानी वाली कोई बात नहीं है, ठीक। और त्वचीय रंजन यानी कि एक्सट्रीम गोरापन आ जाता है इनके अंदर, ठीक है, बहुत गोरे दिखते हैं लोग। हम्म तो जो बहुत ज्यादा गोरे लोग हैं वो ये मत सोचना उनको ये बीमारी है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस संरचना को देख के आप क्या समझते हैं कि ये क्या संरचना है? बताओ, कौन बताएगा मुझे, फटाफट से बताओ कि ये किसकी संरचना है, बताओ भाई, बातें करने से अच्छा है मुझे बताओ ये क्या है। तो ये कुछ और नहीं, ये क्या है, ये भाई हमारा एक्स और वाई क्रोमोसोम है, एक्स और वाई क्रोमोसोम है, ठीक है। चलो ये क्या है, हमारे क्रोमोसोम है। हम्म आगे बढ़ते हैं। तो इसका मतलब हम क्या बात करने वाले हैं, लिंग निर्धारण यानी कि गुणसूत्रों के क्रोमोसोम्स के बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा क्या करते हैं, लिंग निर्धारण को समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक छोटा सा क्रॉस बनाते हैं, हम्म, और यहाँ पर हम एक पेज को बढ़ा लेते हैं। लो जी, एक पेज बढ़ा लिया है हमने यहाँ पर, हम्म, और अब लिंग निर्धारण की बात करते हैं हम यहाँ पर। लिंग निर्धारण, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेक्स डिटर्मिनेशन, ठीक है ना। क्या बोला हमने इसको, सेक्स डिटर्मिनेशन बोला। अब हमको पता है कि भाई दो तरीके के युग्मक होते हैं, ठीक है। पहला क्या होता है हमारा, नर युग्मक, है ना, पहला तो ये आ गया हमारा नर युग्मक। दूसरा क्या आ गया हमारा, <clears throat> मादा युग्मक आ जाएगा दूसरा, मादा युग्मक, ठीक है। दो आ गए हमारे पास यहाँ पर। चलो ठीक है, अगर मैं नर युग्मक की बात करती हूँ तो नर युग्मक में क्या होता है, हम्म यहाँ पर भाई हमारे पास एक्स और वाई होता है, ठीक है। मादा की बात करते हैं तो मादा में एक्स और एक्स होता है, ठीक है। अब यहाँ पर तेईस तेईस गुणसूत्र के जोड़े होते हैं, है ना। यहाँ क्या होते हैं, तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं, ठीक, तेईस जोड़े गुणसूत्र यानी कि फोर्टी सिक्स हो गए, है ना। यहाँ क्या हो गया भाई, यहाँ पर भी हमने क्या बोला, तेईस जोड़े गुणसूत्र हो गए, ठीक, यानी कि यहाँ भी क्या हो गए, फोर्टी सिक्स हो गया है, ठीक है ना। तो इसको हम कैसे भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं forty four plus X Y, है ना, फोर्टी फोर यानी कि फोर्टी फोर हो गए, ठीक, फोर्टी सिक्स में से फोर्टी फोर ये हो गए और दो ये हो गए, ठीक है ना। तो कितना हो गया, फोर्टी सिक्स हो गया। इसी तरीके से इसको कैसे लिख सकते हैं हम, forty four plus plus X X, ये भी 46 हो गया। अब इन दोनों का क्या कराएंगे हम, इन दोनों का निषेचन कराते हैं। चलो फटाफट से, है ना, इन दोनों का क्या कराया हमने, निषेचन करा दिया हमने। निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन करा दिया, ठीक है। इंग्लिश में भी लिख देती हूँ साथ साथ ताकि आपको निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन, है ना, कि भैया जब निषेचन हो रहा है इन दोनों का तो हमको क्या मिल गया, यहाँ पर हमको क्या मिल गया, अगर निषेचन कराते हैं तो इससे हमको क्या मिलेगा, हाँ एक्स एक्स और एक्स वाई, ठीक है, कि भाई एक्स एक्स हुआ तो क्या हो गई, लड़की पैदा होगी, ठीक है, और एक्स वाई हुआ तो लड़का पैदा होगा निषेचन के बाद, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि भाई हमको मालूम है कि मनुष्य में 46 गुणसूत्र होते हैं। इसको समझो कि क्यों लिखा है ऐसा, कि अगर मैं मनुष्य की बात करती हूँ तो मनुष्य में कितना है, 46 गुणसूत्र है हमारे पास, है ना। अभी मैंने बताया आपको, ठीक बताया ना यहाँ पे कि भैया 46 गुणसूत्र है, ठीक है। अब इस 46 गुणसूत्र में क्या होगा, यहाँ पर अगर मैंने क्या बोला, <clears throat> यहाँ पे मैंने क्या बोला कि 23 जोड़े, ठीक है, यानी कि 22 जोड़े तो यहाँ पर क्या है, नॉर्मल है, और जो 23वां जोड़ा है वो क्या है, लिंग निर्धारण करता है यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं नर और मादा की बात करती हूँ यहाँ पर, यहाँ नर लिखती हूँ, यहाँ मादा लिखती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं नर में बोलूं तो जो 22 जोड़े हैं, जो 22 जोड़े हैं वो क्या है, हाँ 22 जोड़े गुणसूत्र जो है वो नॉर्मल है, लेकिन यहाँ पर जो एक जोड़ा है, एक जोड़ा ये क्या है, लिंग गुणसूत्र है ये, ठीक है, ये क्या है, लिंग गुणसूत्र, यानी कि ये बताता है कि यहाँ पर जो वाई है वो ये बताएगा कि होने वाली संतति लड़का है या लड़की है, ठीक। फिर अगर मैं मादा की बात करती हूँ, मादा में भी वही है कि भैया 23 होते हैं, लेकिन यहाँ पे 23 के 23 क्या है, जो 23 के 23 जोड़े हैं गुणसूत्र हैं, वो सब क्या है, अलिंग है, है ना, वो सब क्या है, अलिंग है। जैसे 22 जोड़े क्या है, ये अलिंग है, और एक जोड़ा क्या है यहाँ पर, लिंग गुणसूत्र है। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है मुझे फटाफट से बता दो, थम्स अप देके, है ना, थम्स अप देके फटाफट से बता दो कितने बच्चों को क्लियर हो गई है, ताकि मैं इस क्लास को आगे बढ़ा सकूं, है ना, आप लोगों को समझ में आ सके। बताओ फटाफट से, हाँ बता दो भाई। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब हम बात करते हैं लिंग निर्धारण के प्रकार। हमने ये जान लिया लिंग निर्धारण क्या है, है ना, कि कैसे हो रहा है, हमने अभी इसके बारे में बात कर ली। अब बात आती है लिंग निर्धारण के प्रकार। हम्म, चलो प्रकार के बारे में समझते हैं। तो यहाँ दो होता है, एक होता है नर विषम युग्मता और एक मादा विषम युग्मता।
ठीक है, दो प्रकार हैं, नर विषम युग्मता, ठीक है, पहला ये हो गया। दूसरा क्या हो गया? मादा विषम युग्मता, ठीक। चलो अब जो नर विषम युग्मता है इसको हम क्या बोलेंगे? मेल हेट्रोगैमी बोलेंगे, है ना। इसको हमने क्या बोला? मेल हेट्रोगैमी, ठीक है, इसको हमने क्या बोला? मेल हेट्रोगैमी बोला। अब अगर हम मादा की बात करते हैं तो ये क्या है? फीमेल हेट्रोगैमी, ठीक है, ये क्या हो गया आपका? फीमेल हेट्रोगैमी हो गया। चलो जी, ये भी समझ गए हम। अब यहाँ पर क्या होता है, जब मैं नर विषम युग्मता की बात कर रही हूँ तो जब नर के द्वारा संतति का निर्धारण हो रहा है, यहाँ पर जब नर के द्वारा, नर के द्वारा संतति का क्या हो रहा है? निर्धारण हो रहा है, संतति का निर्धारण हो रहा है कि भाई होने वाली संतति क्या है, नर होगी या मादा होगी, ठीक है। तो वो क्या कहलाएगा? वो आपका कहलाएगा नर विषम युग्मता। यानी कि यहाँ पर जो नर है वो डिसाइड कर रहा है कि भाई होने वाला बच्चा है वो लड़का है या लड़की है, ठीक है। तो इसको हमने क्या बोला? नर विषम युग्मता बोला इसको, करेक्ट। इतनी बात क्लियर सबको? हम्म, चलो ठीक है, इस चीज को हम समझ गए हैं, ठीक है ना। चलो ये समझ गए हैं हम। हाँ, उसके बाद चलो एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं। एग्जाम्पल कैसा, ये लो मनुष्य का ही ले लेते हैं हम एग्जाम्पल, हम अपना ही एग्जाम्पल से क्यों ना समझे, है ना भाई। चलो जब हम मनुष्य का एग्जाम्पल ले रहे हैं तो मनुष्य में क्या है भाई, मादा जो होती है, हम्म, <clears throat> मादा के पास क्या है, एक्स एक्स है ना, यानी कि ये दोनों क्या है, सम युग्मज, ये दोनों के दोनों क्या हो गए हैं, समयुग्मज हो गए हैं। यानी कि अगर इसको मैं ब्रेक करूंगी तो हमें क्या मिलेगा, एक्स और एक्स ही मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, एक्स और एक्स ही मिलेगा यहाँ पर। तो भाई जहां पर क्या होता है, यहाँ पर मादा के पास एक्स और एक्स है, तो ये एक्स और एक्स क्या है भाई, ये क्या कहला रहे हैं हमारे पास, समयुग्मज कहला रहे हैं। तो ऐसी जो मादा होगी वो समयुग्मजी कहलाएगी, समयुग्मजी, ठीक है, कहलाती है। ऐसी जो मादा है वो समयुग्मजी कहलाती है, ठीक है, या समयुग्मजी होती है। क्लियर इतनी बात? लेकिन भाई नर तो समयुग्मजी नहीं हो सकता है ना, क्योंकि नर के पास क्या है, नर के पास तो एक्स और वाई है ना, है ना। नर के पास क्या है, एक्स और वाई है इसके पास, तो ये समयुग्मजी कैसे होगा, तो विषम ही होगा ना, है ना, विषम ही होगा ये। तो इस चक्कर में इसको हमने क्या बोला, नर विषम युग्मता। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि मादा विषम युग्मता, ठीक है। देखो यहाँ तो हमने समझ लिया, अगर हम अपनी बात करते हैं तो यहाँ पे जो है मनुष्य में मादा के पास वो ये क्या होती है, समयुग्मजी होती है मादा, ठीक है, और जो नर होता है वो विषम युग्मजी होता है। लेकिन बात जब किसके ऊपर आती है भाई, दूसरे और भी तो प्राणी हैं, जीव हैं, है ना, तो जब उनके ऊपर बात आती है तो क्या है कि भाई मादा विषम युग्मता, यानी कि यहाँ पर जो है वो मादा डिसाइड कर रही है कि जो होने वाली संतति है कि भाई वो लड़का है या लड़की है या क्या पैदा हो रहा है, ठीक। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे कि मादा के द्वारा निर्धारण होता है। यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, मादा के द्वारा निर्धारण हो रहा है, हो रहा है कि जो होने वाली संतति है, है ना, वो क्या है, ठीक है, होने वाली संतति है वो क्या है। तो इतनी बात आप दोनों, आप दोनों को, ये दोनों बात आप सभी को समझ में आ गई है? जल्दी से थम्स अप करके बता दो, समझ में आ गई है तो वेल एंड गुड, इसको हम आगे बढ़ा देते हैं भाई। हाँ, क्यों, इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई कि नहीं आई बेटा मेरे? जल्दी से क्लियर कर दो। चलो फिर आ गई सबको समझ में। हम्म, लिंग निर्धारण आता है अब हमारे पास। हाँ, लिंग निर्धारण की जब हम बात करते हैं तो हम क्या बोलेंगे? हाँ, इससे पहले कुछ और भी समझना बाकी है क्या? हम्म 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 हाँ बिल्कुल समझना बाकी है। यहाँ पर एक पेज जोड़ लेते हैं ताकि फिर से आपको कोई कंफ्यूजन यहाँ पर ना हो, ठीक है। चलो, अभी तो हमने मादा की बात करी थी, ठीक है ना। हमने क्या देखा यहाँ पर, मादा देखा। अब यहाँ पर क्या देखते हैं हम, चलो नर भी देख लेते हैं, हम नर की बात कर लेते हैं। ये लो जी, ये रहा आपका नर। अब नर के पास क्या होता है, हमें मालूम है एक्स वाई होता है। एक्स वाई मतलब मैंने यहाँ बताया था कि विषम है, है ना, क्योंकि अलग अलग है, तो एक्स वाई को हमने क्या बोला यहाँ पर, ये क्या है, विषम युग्मजी। क्या है ये, विषम युग्मजी है ये, ठीक है ना। हाँ ओके ना। और हमें मालूम है कि अगर हमने यहाँ किसकी बात करी, मादा की बात करी, तो यहाँ मादा के पास क्या है, मादा के पास हमने क्या बोला, क्या है मादा के पास, एक्स एक्स है, यानी कि ये क्या है, समयुग्मजी, करेक्ट, यही बात करी अभी हमने, है ना। लेकिन अब यहाँ पर जो हम टाइप पढ़ेंगे वो बड़ा इंटरेस्टिंग सा टाइप है, ठीक है। जो टाइप आगे हम पढ़ने जा रहे हैं, हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, हम बात करेंगे भाई एक्स ओ प्रकार, ठीक है, एक्स ओ प्रकार पढ़ेंगे, ठीक। उसके बाद ये जो एक्स ओ प्रकार है किसमें मिलेगा, ये हमको कीटों में मिलेगा, ठीक है, किसमें मिलेगा ये? कीट। अच्छा, इसको थोड़ा सा इधर लिख देते हैं, हम्म, ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो कि कहाँ पे क्या है। चलो, सबसे पहला हम क्या पढ़ेंगे? एक्स ओ प्रकार पढ़ेंगे। ठीक है, ये एक्स ओ प्रकार आपको कहाँ मिलेगा? कीटों में मिलेगा। ठीक, उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे? हम्म, एक्स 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 वाई प्रकार जो होता है, ठीक है, किसमें मिलता है ये? मनुष्य में मिलता है। ठीक, फिर यहाँ पे पढ़ेंगे हम, ओके, जहाँ पर क्या हो रहा है, जहाँ पे पता चल रहा है कि भाई यहाँ पर क्या है, विषम युग्मता है। ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे, एक और चीज पढ़ेंगे, आजा, ये आ गया। यहाँ पर क्या पढ़ेंगे हम? जेड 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 डब्ल्यू प्रकार। ठीक है, जो कहाँ देखने को मिलेगा आपको? पक्षी में देखने को मिलेगा। ठीक है, और लास्ट में क्या पढ़ेंगे हम? मधुमक्खियों के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा। ठीक है, मधुमक्खियों के बारे में पढ़ेंगे लास्ट में थोड़ा सा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हम ये सारी चीजें देखेंगे। इतनी बात क्लियर सबको है ना? डाउट नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब आता है हमारा लिंग निर्धारण। तो जो लिंग निर्धारण है भाई, इसको क्या है ये? हम्म, अगर मैं लिंग निर्धारण बोलूँगी तो लिंग निर्धारण को आप क्या समझोगे, मुझे फटाफट कमेंट्स में बता दो। हाँ, कि भाई मैं कहती हूँ कि एक वैज्ञानिक थे हैंकिंग, अगर मैं इसके बारे में बात कर रही हूँ तो एक वैज्ञानिक हुआ करते थे, ठीक है, एक वैज्ञानिक हुआ करते थे जिनका नाम क्या था? हैंकिंग, हैंकिंग लोजी। ठीक है, इनका नाम क्या है? हैंकिंग है। अब ये जो वैज्ञानिक हैं हैंकिंग, इन्होंने नाम दिया था, ठीक है, कब नाम दिया था? 1891 में, एटीन सॉरी 1819 में, 1819 में क्या किया था इन्होंने? नाम दिया था। ठीक है, और इन्होंने किसमें ढूंढा था ये? इन्होंने बात करी थी भाई कीटों में। इन्होंने किसकी बात करी थी? कीटों में। ठीक है, हैंकिंग ने नाम दिया था। ठीक है, हैंकिंग ने यहाँ जब बात करी थी तो वो आगे चल के एक्स क्रोमोसोम कहलाया था। ये आगे चल के क्या बात हुई थी? आगे चलकर ये लिंग निर्धारण के बारे में जब बात हुई थी तो ये एक्स क्रोमोसोम के ऊपर बात आ गई थी। ठीक है, एक्स क्रोमोसोम। ठीक है, ओके, चलो इतनी बात क्लियर सबको। हम्म, अब यहाँ पर क्या है भाई, अगर यहाँ पर जैसे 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 क्या होगा, अध्ययन में हम आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा, सारे गुणसूत्र बन रहे थे यहाँ पर उन्होंने। अच्छा चलो एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ, एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ कि चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, किसका? ग्रास हॉपर का।
ठीक है, ग्रास हॉपर का एग्जाम्पल लेते हैं, मतलब कि टिड्डा जो होता है, ग्रास हॉपर के एग्जाम्पल से समझते हैं। ठीक है, तो ग्रास हॉपर में लिंग निर्धारण कैसे होगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो लिंग निर्धारण, ठीक है, वो देख रहे थे ये कि भाई अगर ग्रास हॉपर की हम बात करते हैं, यहाँ पे लिंग निर्धारण कैसे होगा, तो यहाँ पर क्या हुआ, उन्होंने क्या किया, एक एग्जाम्पल लेके सपोज करके चल रहे हैं कि यहाँ पर क्या है, ये है नर टिड्डा, ठीक है, ये क्या है आपका नर टिड्डा, और यहाँ क्या है मादा टिड्डा, टिड्डा, ठीक है, चलो ठीक है मान लेते हैं। अब अगर मैं इनके गुणसूत्र बनाती हूँ, हाँ इनके गुणसूत्र बनाती हूँ, सपोज करो टेन, टेन है यहाँ पर, ठीक, तो one two three four five six seven eight nine और टेन, तो इसमें भी इतना ही one two three four five six seven eight nine और टेन, ठीक है, तो यहाँ पर ऐसे हो गया। अब जब यहाँ पर इन्होंने इसकी क्रॉस करवाई तो क्रॉस कराने पे इनको क्या मिला भाई, बड़े आश्चर्यजनक रिजल्ट मिले। यहाँ पर इन्होंने देखा कि जैसे जैसे अध्ययन में ये आगे बढ़ रहे थे इनके क्रोमोसोम में, जैसे जैसे यहाँ क्रोमोसोम्स में आगे बढ़ते जा रहे थे, वैसे वैसे क्या हो रहा था यहाँ पर कि बस एक को छोड़कर, यहाँ पर क्या हुआ कि भाई बस एक को छोड़कर, एक को छोड़कर, लिख इसलिए रही हूं ताकि आपको ध्यान में रहे, बाकी जो सारे थे, बाकी जो सारे थे, सारे थे वो क्या कर रहे थे, हाँ युग्मक बनाने पर, युग्मक बनाने पर क्या कर रहे थे, हाँ युग्मक बनाने पर क्या काम कर रहे थे, बताओ जल्दी से भाई, किसको मालूम है, कौन बता सकता है कि भाई युग्मक बनाने पे सब जोड़े में आ रहे थे, सारे काम हो रहे थे, बस एक नहीं हो रहा था। ठीक है, युग्मक बनाने पे क्या हो रहा था, एक गुणसूत्र खाली दिख रहा था यहां पर, ठीक है, एक गुणसूत्र क्या था, खाली दिख रहा था। ठीक, एक गुणसूत्र खाली कैसे दिख रहा था, यहां देखो कि यहां पे बन गया, यहां पे बन गया, यहां पे, ठीक, यहां पे, ठीक, यहां पे बन गया, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां पहुंचते पहुंचते ये खाली रह गया। ठीक है, जैसे जैसे ये अपने अध्ययन में आगे बढ़े तो भाई एक यहाँ पर खाली रह गया। ठीक, फिर अगर इसमें बात करते हैं, इसमें क्या हुआ, मादा की जब बात हुई तो इसमें क्या हुआ, यहाँ पूरे बन रहे थे, ठीक है, यहाँ क्या थे, पूरे के पूरे बन रहे थे एक से लेके दस तक, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक खाली रह गया था। यहाँ पर क्या है, एक खाली रह गया था। ठीक है, तो खाली रह गया था, इसका मतलब यहाँ पर इसको इन्होंने ये रख दिया। ठीक है, यानी कि ये रख दिया, यानी कि सारे तो एक्स है और एक क्या है, जीरो है। तो ये हम किसके बारे में बात कर रहे थे भाई, कीटों के बारे में बात कर रहे हैं। तो यानी कि यहाँ कीटों में क्या होता है, एक गुणसूत्र की कमी होती है। यहाँ क्या होता है, एक गुणसूत्र की कमी होती है। ठीक है, जिसकी वजह से हम इसको एक्स ओ बोलते हैं। ठीक है, जिसकी वजह से क्या बोला हमने, इसको एक्स ओ बोला, क्योंकि यहाँ पर एक गुणसूत्र की कमी आ जाती है। ठीक है, इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है, मुझे फटाफट से बता दो। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि इसको समझने में दिक्कत होनी चाहिए। हाँ, हम्म, बताओ जल्दी, क्लियर है ना? चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि भाई ये जो टेक्स्ट है, ये टेक्स्ट हमसे कुछ कहना चाह रहे हैं चिल्ला चिल्ला के, तो क्या बोल रहे हैं। तो ये हमको बोल रहा है अन्य वैज्ञानिकों ने अगले शोध कार्यों से ये निष्कर्ष निकाला कि हैंकिंग का एक्स काय, एक्स काय यानी कि एक्स क्रोमोसोम की बात हो रही है, वास्तव में क्रोमोसोम ही था। ठीक, इसलिए इसे एक्स क्रोमोसोम कहा गया। पहले इसे एक्स काय बोला गया, फिर क्या बोला गया, एक्स क्रोमोसोम बोला गया। यह भी देखा गया कि बहुत से कीटों में लिंग निर्धारण की क्रिया की विधि एक्स ओ प्रकार की होती है, मतलब सभी अंडों में अन्य क्रोमोसोम यानी कि ऑटोसोम के अलावा एक अतिरिक्त क्रोमोसोम भी होता है। दूसरी ओर कुछ शुक्राणुओं में ये एक्स क्रोमोसोम होता है, कुछ में नहीं, मतलब कुछ में होता है ये एक्स और कुछ में नहीं होता है। एक्स क्रोमोसोम सहित शुक्राणु द्वारा निषेचित अंडे के द्वारा मादा बन जाती है और जो एक्स क्रोमोसोम रहित शुक्राणु से निषेचित होती है वो नर बनते हैं। ठीक है, मतलब कि शुक्राणु जिसमें एक्स क्रोमो एक्स क्रोमोसोम सहित शुक्राणु द्वारा निषेचित अंडा जो होता है उसके द्वारा मादा बनती है, देखो। ठीक, और जो एक्स क्रोमोसोम रहित शुक्राणु से निषेचित होते हैं वो नर बनते हैं। चलो, इस एक्स क्रोमोसोम की लिंग निर्धारण में भूमिका होती है, इसे लिंग क्रोमोसोम यानी कि सेक्स क्रोमोसोम के नाम से जाना जाता है। विशेष क्रोमोसोमों को अलिंग क्रोमोसोम और ऑटोसोम नाम दिया गया है। ठीक, टिड्डा, अभी हमने टिड्डे के बारे में बात करी, एक्स ओ प्रकार का लिंग निर्धारण का एक एग्जाम्पल है जो हमने अभी अभी देखा है एक मिनट पहले जस्ट। इसमें नर में अलिंग क्रोमोसोम के अतिरिक्त केवल एक एक्स क्रोमोसोम होता है, ठीक है ना, जबकि मादा में एक्स क्रोमोसोम का एक पूरा जोड़ा होता है। यानी कि नर में क्या बोला हमने, नर में होता है एक्स ओ टाइप और मादा में तो बोला है कि भाई जोड़ा होता है यानी कि एक्स एक्स टाइप। ठीक है, चलो ये देखो हमारे टिड्डे साहब, है ना। चलो देखो कैसे कूदने को रेडी बैठे, दिख रहे हैं आपको? हम्म चलो, अरे बाप रे, यहाँ तो इंसान आ गया है भाई। हाँ क्या इंसान आ गया है यहाँ पे। लेकिन इस इंसान से पहले मैं आपको कुछ और समझाना चाहूंगी। इस इंसान से पहले आपको यहाँ पर कुछ और समझाना चाहूंगी। क्या समझाना चाहूंगी वो भी देख लो कि यहाँ पर नर विषम युग्मता कैसे देखने को मिली है। ठीक है, यहाँ पे मैं एक और पेज, एक और पेज जोड़ देती हूँ, ठीक। उसके बाद ये इंसान दिखाते हैं हम आपको। चलो आ जाओ। तो यहाँ पर हम नर और मादा की बात कर रहे हैं ना, नर और मादा की, कि नर के पास एक्सओ है, मादा के पास क्या है, एक्स एक्स है। ठीक है, हमने यही बात करी है। देखो यहाँ क्या है, नर, ये एग्जाम्पल है, देखो अच्छे से समझ लेना। ठीक है, यहाँ क्या है नर, यहाँ क्या है मादा। ठीक है, चलो नर के पास हमने बोला एक्सओ है। ठीक, इस एक्सओ को जब हम ब्रेक करेंगे तो हमारे पास एक्स और ओ आ जाएगा। ठीक है ना, ऐसा ही मादा है, मादा है ना, दूसरा कलर से लिखते हैं ताकि दिक्कत ना हो। मादा के पास क्या है, एक्स एक्स है। और इसको ब्रेक करेंगे हम तो अपन को क्या मिलेगा, यहाँ पे एक्स मिला, यहाँ भी एक्स मिल गया। ठीक, अब अगर इसका हम क्या कराएंगे, क्रॉस कराते हैं, जो पुनेट स्क्वायर में हर बार देखा जाता है। ठीक है, तो चलो देख लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ कहाँ बनाए, कहाँ बनाए पुनेट स्क्वायर, चलो यहाँ बना देते हैं। ये लो, कराया ऐसा। ठीक है, यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर हमारा एक्स ओ आया, यहाँ पर एक्स एक्स आया। इन दोनों का कराया तो एक्स एक्स आ जाएगा, एक्स एक्स आ जाएगा, यहाँ पे एक्स ओ आ गया, यहाँ पर एक्स ओ आ गया, जिसका मतलब क्या हुआ, फिफ्टी परसेंट क्या बना, हम्म यहाँ पर जो फिफ्टी परसेंट बना वो फीमेल बनी और जो फिफ्टी परसेंट बना वो क्या मिला, मेल मिला। तो यहाँ पर क्या है हमको, यहाँ पर हमको क्या देखने को मिल रही है, नर विषम युग्मता देखने को मिल रही है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर है? हम्म क्या देखने को मिल रही है यहाँ पे हमको, नर विषम युग्मता देखने को मिल रही है। चलो क्लियर हो गई इतनी बात तो, है ना। चलो अब इसको देख के आप समझ ही गए होंगे कि एक्चुअली में हम लोग क्या बात करने जा रहे हैं। हम्म हाँ बिल्कुल सही पहचाना, अब हम मनुष्य के बारे में बात करने जा रहे हैं। हम्म चलो बहुत इंटरेस्टिंग है, मनुष्य में लिंग निर्धारण बहुत इंटरेस्टिंग है, फटाफट से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो भाई मनुष्य के साथ साथ क्या होता है, ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर। ठीक है, ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर भी क्या होता है, इसका बहुत एक अच्छा एग्जाम्पल हम इसको समझा सकते हैं, जिसमें क्या होता है, तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। ठीक, तो चलो मनुष्य में क्या है हमारे, तेईस जोड़े गुणसूत्र हैं। ठीक, चलो हमने बोल दिया कि मनुष्य में तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। चलो इसको थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं कि भाई मनुष्य में कौन है, नर और मादा दोनों आते हैं। ये रहा आपका नर और ये क्या है, मादा। ठीक, अब हमको मालूम है कि नर के पास क्या है हमारा एक्स वाई है, मादा के पास क्या है, एक्स एक्स है, है ना, ऐसा ही होता है। यहाँ पे क्या है, जो बाईस जोड़े हैं वो अलिंग गुणसूत्र होते हैं और जो एक जोड़ा है वो लिंग गुणसूत्र होता है। लेकिन मादा की बात करते हैं तो मादा में जो तेईस के तेईस जोड़े हैं वो क्या है, अलिंग गुणसूत्र है। ठीक है, क्योंकि वो डिसाइड नहीं करते कि आने वाली संतति बच्चा जो भी है वो लड़का है या लड़की है, वो सिर्फ और सिर्फ कौन करता है, नर करता है डिसाइड। ठीक है, ठीक है, तो हमने क्या बोला यहाँ पे, चलो लिख देती हूँ फिर से कि कंफ्यूजन ना हो जाए। हाँ, कि भाई यहाँ पे क्या होता है, जो बाईस जोड़े हैं वो क्या है, अलिंग गुणसूत्र हैं। ठीक है, अलिंग गुणसूत्र, पहली चीज तो ये याद रखनी है। दूसरा क्या है, जो एक जोड़ा है वो क्या है, लिंग गुणसूत्र है, लिंग गुणसूत्र। ठीक है, इस चीज को याद रखना है, बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अब यहाँ पे चलो हमने ये समझ लिया है, है ना। अब यहाँ पे चलो जनक बनाते हैं। अच्छा पहले इसको देखो, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, यहाँ तेईस जोड़े जो होते हैं, तेईस जोड़े गुणसूत्र, ठीक है, ये क्या है, सारे के सारे अलिंग हैं, अलिंग गुणसूत्र। ठीक है, तेईस के तेईस जोड़े क्या है यहाँ पे, अलिंग गुणसूत्र हैं। ठीक है ना। चलो अब अगर मैं यहाँ नर की बात कर रही हूँ तो नर को अगर ब्रेक करूंगी तो मुझे क्या मिला, नर को ब्रेक करा, हम्म, नीचे ही करते हैं इसको, है ना। हम्म, नर को अगर मैं ब्रेक करती हूँ तो नर से मुझे क्या मिलता है, एक्स और वाई मिलता है। ठीक, मादा को ब्रेक करती हूँ मैं तो यहाँ क्या मिला मुझे, एक्स और एक्स मिल गया। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, चलो इनके ये युग्मक तो बन गए हैं, ये क्या है, ये युग्मक बने इनके, है ना, युग्मक बने। तो चलो इनका क्रॉस करवा देते हैं। तो इनका क्रॉस कराने पे हमको क्या मिलेगा, इनका क्रॉस कराने पे हमको क्या मिला भाई, हाँ, एक्स वाई एक्स एक्स। जब इनका कराया तो X X X X X Y और एक्स वाई, यही मिलेगा हमको। हाँ ठीक है जी, मान लेते हैं। इसका मतलब हमको यहाँ क्या मिल गया कि यहाँ पर हमको फिफ्टी परसेंट क्या मिला, हाँ मादा मिली और 50% क्या मिला, नर मिला। ठीक, यही तो हुआ है हमारे साथ, है ना, यही तो हुआ है हमारे साथ कि भाई इनको जब युग्मक बनाए हैं हमने, ये हमारे क्या थे, जनक थे, युग्मक बने तो इस तरीके से एक्स वाई अलग हुए, एक्स एक्स अलग हुए, ठीक। फिर जब इनका क्या कराया गया, संलयन कराया गया, क्रॉस कराया गया, तो हमको क्या मिला, यहाँ पर 50% मादा मिल गई और 50% यहाँ पर नर मिल गए। इतनी बात क्लियर सबको? बोलो जल्दी से, क्लियर है ना? चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं। हम्म हम्म ये देखो इस तरीके से देख सकते हो आप कि भाई मनुष्य भी हो गया, ड्रोसोफिला भी हो गया और मुर्गा भी हो गया। <coughs> ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, <coughs> यहाँ पे क्या है, जो लिंग निर्धारण हो रहा है मनुष्य से, मनुष्य में नर से हो रहा है, ठीक है, इधर भी देखो नर से हो रहा है लिंग निर्धारण, लेकिन जब यहाँ पे बात आ रही है मुर्गे में बात आ रही है, यानी कि किसकी पक्षी में बात आ रही है, तो यहाँ पर देखो जेड डब्ल्यू दिख रहा है, यानी कि मादा से हो रहा है, ठीक है। चलो, अरे गजब भाई, इतनी खूबसूरत सा पक्षी ये उड़ के कहाँ जा रहा है? रोको कोई रोको इसे, पूछ लो कि भाई तुम कहाँ जा रहे हो। हाँ क्यों कबूतर जा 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 है। हम्म, इसका मतलब अब हम पक्षियों में लिंग निर्धारण की बात पढ़ने जा रहे हैं। चलो फिर, अरे क्या बात है, सही मैंने बोला, पक्षियों में लिंग निर्धारण की बात करने जा रहे हैं हम। तो पक्षियों में क्या होता है, पक्षियों की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमको पक्षियों में क्या मिलता है, जो मादा होती है, ठीक है, वो क्या होती है, विषम युग्मजी होती है, ठीक है, क्या होती है, मादा होती है, वो विषम युग्मजी होती है। यहाँ पर कौन सा प्रकार मिलता है देखने को, यहाँ पर आपको जेड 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 डब्ल्यू प्रकार का लिंग निर्धारण, लिंग निर्धारण देखने को मिलता है या होता है, कुछ भी लिख लो, ठीक। चलो अब हम क्या करते हैं, चलो सपोज करते हैं, हम्म, यहाँ पर इनमें क्या होता है, लिंग गुणसूत्रों की जब हम बात करते हैं, यहाँ पर जब हम लिंग गुणसूत्रों की बात करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास क्या है, नर और मादा दोनों है, है ना। हमारे पास क्या है, ये रहा नर और ये क्या रही मादा, ठीक है, नर और मादा दोनों रहे। हम्म, अब यहाँ नर में क्या हो रहा है, हमने क्या बोला, नर में हमें क्या देखने को मिल रहा है, जेड जेड टाइप देखने को मिल रहा है, ठीक है। नर में क्या मिला, जेड जेड। जब मादा की बात कर रहे हैं तो मादा में हमको जेड डब्ल्यू देखने को मिल रहा है। इसका मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पर ये जो मादा है ये निर्धारित कर रही है, ये निर्धारित कर रही है कि जो संतति है, ठीक है, वो क्या है।
ठीक है, ये क्या कर रही है, डिसाइड कर रही है कि होने वाली संतति क्या है। चलो एक काम करते हैं, इसको समझते हैं। ठीक, अब हमने क्या बोला, नर के पास क्या है, जेड जेड है, ठीक है, और जो मादा है उसके पास जेड वाई है। इसको एक लेट्स एग्जाम्पल लेके समझते हैं। चलो ये लो एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, इसी को एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये हमारा पक्षी वन है, ये पक्षी टू है, ठीक है ना, ऐसे मानते हैं। चलो अब जब मैं यहाँ पर युग्मक बनाती हूँ, यहाँ पर जब मैं युग्मक बनाऊंगी तो मुझे नर में क्या मिलेगा, यहाँ पे जेड और जेड मिलेगा, ठीक है। अब वही जब मैं मादा में बनाऊंगी तो मादा में क्या युग्मक मिलेंगे मुझे, दो अलग मिलेंगे, जेड और डब्ल्यू मिलेगा, या फिर मतलब यहाँ पे क्या है, विषम युग्मता है, ठीक, और यहाँ पे क्या है, समयुग्मता है, ठीक है। चलो इन दोनों का मैंने क्रॉस कराया, लो जी एक मिनट एक मिनट, इसको ऐसे कर लेते हैं, है ना, ताकि उधर हमको जगह मिल जाए थोड़ी सी। ये लो, अब इन दोनों का क्रॉस करा देते हैं हम। क्रॉस कराने पे हमको क्या मिला कि भाई क्या मिला हमको क्रॉस कराने पे, बताओ क्या मिला, यहाँ जेड जेड, हाँ यहाँ क्या मिलेगा हमको, यानी कि यहाँ पे हमने फीमेल रखी और यहाँ पर मेल रखा, ये क्या हमारी फीमेल और ये क्या है मेल। इन दोनों का क्रॉस कराया तो क्या मिला, जेड जेड, इन दोनों का कराया तो जेड डब्ल्यू, ठीक, इन दोनों का कराया तो जेड जेड, इन दोनों का कराया तो जेड डब्ल्यू। इसका मतलब क्या हुआ, जो जेड जेड है ये दोनों चीजें जो है ये क्या है हमारे नर हैं और ये दोनों क्या है मादा है, है ना। तो यानी कि भाई 50-50% चांस बने कि यहाँ पे 50% नर है और 50% मादा है, ऐसा ही तो हुआ है, है ना, यहाँ पर यही तो हुआ है ना। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि भाई हमें मादा विषम युग्मता देखने को मिली है कि यहाँ पर मादा डिसाइड कर रही है, भाई सोचो मादा डिसाइड कर रही है कि होने वाला बच्चा क्या होगा, लड़का या लड़की। हम्म, वरना अभी तक हमने क्या जाना है कि एक नर ही ये डिसाइड करता है, वो निर्धारित करता है कि होने वाली संतान लड़का होगी या लड़की होगी। लेकिन इनको गॉड गिफ्टेड है भाई, यहाँ पे लड़की के ऊपर है कि वो डिसाइड करेगी भाई कि लड़का होगा या लड़की होगी। हम्म, चलो तो मेरे ख्याल से ये समझ में आ गया होगा आपको। अरे ये क्या है, ये तो मधुमक्खी दिख रही है मुझे, आपको भी लग रहा है कि ये मधुमक्खी है? हाँ, क्या कर रही है ये? चलो जो भी कर रही हो हमें क्या, हमें तो आगे बढ़ना है, है ना। हमें क्या देखना है यहाँ पे, मधुप में क्या देखना है, लिंग निर्धारण देखना है। तो भाई यहाँ पर क्या होता है, एक अलग प्रकार का ही, यहाँ पर एक अलग प्रकार का क्या देखने को मिलता है आपको, अलग प्रकार का लिंग निर्धारण देखने को मिलता है, लिंग निर्धारण देखने को मिलता है। ठीक है, कौन सा है भाई वो? हाँ, अलग प्रकार का कौन सा है? अगुणित, अगुणित, द्विगुणित, द्विगुणित, अगुणित द्विगुणिता लिंग निर्धारण। ठीक है, ये हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अलग ही चल रहा है, मतलब अगुणित भी हो रहा है, द्विगुणित भी हो रहा है। ठीक है, कि ये अलग ही चल रहा है यहाँ पर सीन इनका। हम्म, तो यहाँ पर हम क्या बात करेंगे? हम्म, बताओ जल्दी से, कौन मुझे बताएगा इसके बारे में कि अगुणित द्विगुणित लिंग निर्धारण क्या है? कौन बताएगा? जल्दी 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 भाई। हाँ चलो मैं बताती हूँ। यहाँ पर क्या देखते हैं हम, तीन तरीके की मधुमक्खी होती है। हम्म, ये लो, पहली मधुमक्खी बनाती हूँ मैं। ठीक है, ये पहली कौन सी है? नर, ये है हमारी नर। ठीक ठीक है, लो ये दूसरी बना रही हूँ, थोड़ी सी अलग तरीके की हो गई है ये। ये क्या है? रानी है। ठीक है, ये क्या है? रानी है। अब तीसरी बना रही हूँ, ये तीसरी जो होती है थोड़ी सी छोटी होती है। ये क्या है आपकी? कामगार, कामगार मधुमक्खी। ठीक है ना? हम्म, चलो, तो तीन तरीके की ये मधुमक्खियां हमारे पास होती हैं। फिर इनमें गुणसूत्रों की बात करते हैं, तो भाई जो हमारा नर होता है वो कैसा होता है? वो एन होता है। ये कैसा होता है हमारे पास? एन होता है। ठीक है, फिर अगर हम रानी मक्खी की बात करते हैं तो रानी कैसी होती है? टू एन होती है भाई। ठीक है, द्विगुणित हो गई है। फिर अगर हम कामगार मक्खी की बात करते हैं, ये क्या होती है? ये बंदे होती हैं। ये क्या होती हैं? ये बंदे होती हैं। ठीक है, और इनके पास भी क्या होता है? बत्तीस गुणसूत्र होते हैं। इनके पास बत्तीस गुणसूत्र होते हैं। ठीक है, रानी के पास कितना हुआ? बत्तीस गुणसूत्र हैं रानी के पास भी। ठीक है, और ये जो नर है इसके पास कितने? सोलह गुणसूत्र हैं। ओ my God, बेचारे के साथ बहुत ही अन्याय हो रहा है यहाँ पे देखो, है ना। अब आप बोलोगे फेमिनिज्म की बात चल रही है मैडम यहाँ, तो देखो बेचारे पे सोलह गुणसूत्र है सिर्फ और इनके पास बत्तीस है, यानी कि जो कामगार है उनके पास ही बत्तीस है। बेचारा एक यही है जो यहाँ ऐसे पड़ा हुआ है। हम्म, क्यों? तो चलो अब क्या होता है, मैं कहती हूं कि यहां पर एक छत्ता है, ये क्या है, एक छत्ता है, ठीक है। इस छत्ते में बहुत सारी मधुमक्खियां भिनभिना रही हैं, ये मधुमक्खियां हैं, लो, ठीक है, ये मधुमक्खियां हैं, सारी कामगार मधुमक्खियां हैं इसके अंदर, और रानी भी है, और क्या है जो नर है वो भी है। अब यहाँ क्या हुआ अचानक से भाई, ये जो रानी मक्खी थी, लाल रंग से बनाते हैं, लो, ये जो रानी मक्खी थी ये क्या हुई, उड़ के बाहर गई, ठीक। ये क्या हुई, रानी मक्खी उड़ के बाहर चली गई। इसको अच्छे से समझना कि मैं अगुणित और द्विगुणिता यहाँ क्या समझा रही हूँ, अच्छे से समझना। अब ये जो रानी मक्खी थी यहाँ से निकल के बाहर चली गई, लाल रंग की कौन हो गई, रानी मक्खी हो गई, ध्यान रखना, ठीक। लो मैं लाल रंग यहाँ कर देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन बिल्कुल ना हो। अब हरा रंग जो मैं इसके पीछे, लो इसमें हरा रंग बना रही हूँ नर के अंदर, ठीक है। अब इसके पीछे पीछे कौन गए, इसके पीछे पीछे ये जो आदमी थे ये भी गए, लो भाई इसके पीछे पीछे ये भी गए सारे। वो गाना गाएगी जहां भी मैं जाती हूँ वहीं चले आते हो। लो ये जितने थे ये भी यहां से निकल के इसके पीछे पीछे चल दिए। क्यों चल दिए, अब मुझे कौन जवाब देगा कि ये क्यों गए इसके पीछे? हम्म बताओ कौन जवाब देगा कि ये इसके पीछे क्यों गए? भाई जो ये जो मक्खियों में क्या होता है, इनमें जब क्या इंटरकोर्स होता है, ठीक है, यानी कि क्या बोलेंगे इसको कि ये किसके लिए, इंटरकोर्स के प्रोसेस के लिए ये क्या करते हैं, छत्ते से बाहर जाते हैं, ठीक है, यही बोलेंगे हम, ठीक है। क्या करते हैं, छत्ते से बाहर जाते हैं ये, ठीक, ये बाहर चले गए। अब जब रानी जो है बाहर गई है, इसके पीछे पीछे कौन जा रहे हैं, नर भी जा रहे हैं जो अगुणित हैं, ठीक है, वो भी क्या हो गया, इसके पीछे पीछे बाहर चले गए हैं, ठीक है ना। अब जब ये बाहर चले गए हैं तो क्या हो गया है, ये कहीं इन सब में से जो खूब सारे होंगे, अगर एक रानी मक्खी है तो हो सकता है पंद्रह बीस हो ये नर यहाँ पर, ठीक है। तो इनमें क्या होगा, कंपटीशन होगा, इन सब में क्या होगा, कंपटीशन होगा कि कौन जाके वहां पर क्या करेगा, निषेचन की क्रिया को आगे बढ़ाएगा, कौन जाके अपने शुक्राणु इस क्या करेगा, रानी मक्खी को देगा, ठीक। अब इनमें से सपोज करो ये वाला था, ये जाके इसके साथ संलयित हो जाता है, इसके साथ क्या हो रहा है, संलयित हो जाता है। लेकिन पता है यहाँ पे कंपटीशन तो होता है, लेकिन एक दुख वाली बात ये भी होती है कि जो भी नर होता है, जो भी इसके साथ संलयन की प्रोसेस करता है, ठीक है, वो क्या करता है, अपने शुक्राणु इसको देने के बाद मर जाता है। समझ रहे हो आप, अपने शुक्राणु जैसे ही इसने इसको दिए मर गए।
और ये जो बाकी के बच गए ना तीन यहाँ पर, ये वापस जब इस छत्ते में जाना चाहेंगे ना तो यहाँ पर जो कामगार मक्खियां हैं वो इनको अंदर नहीं घुसने देंगी, ये बेचारे बेघर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे ये? बेघर हो जाएंगे, ठीक है। कामगार मक्खियां, ये जो है कामगार मक्खियां हैं, ये क्या करेंगी, ये जो ड्रोन है, नर है, इसको अंदर नहीं घुसने देंगी, ठीक है, और ये बेचारे बेघर हो जाएंगे। और जो बेचारा संलयन के लिए सबसे आगे फुर्ती से भागा था कि भाई मैं ही फर्स्ट आऊंगा, ठीक है, वो क्या हो गया, वो बेचारा <laughs> भगवान को प्यारा हो जाता है, ठीक है। तो इसने क्या किया, अपने शुक्राणु इस रानी मक्खी को दे दिए। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है मुझे बता दो फटाफट से। अब भाई मैंने क्या बोला, हाँ, हम रानी मक्खी बाहर क्यों जाती है? है ऑब्वियस ही बात है भाई, जब वो मैच्योर हो जाती है, परिपक्व होती है, तो उसको भी निषेचन की क्रिया करनी होती है, तभी तो वो अपनी फैमिली प्लानिंग करेगी, आगे आगे अपने परिवार को बढ़ाएगी, है ना। तो वो क्या करेगी भाई कि वो जब मैच्योर हो गई है, परिपक्व हो गई है, तो वो बाहर गई संलयन के लिए, उसके पीछे पीछे ये जितने भी थे नर वो भी बाहर गए। हाँ चलो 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 सब चलते हैं, देखते हैं कौन पहले आता है, कौन पहले आता है। और जो बेचारा सबसे पहले गया वो खलास हो गया, ठीक है। बेचारे बाकी जो उसके पीछे पीछे गए उसकी बातों में आके वो घर से बेघर हो गए, ठीक है। बिग बॉस ने उनको घर से बाहर निकाल दिया कि आप घर से बेघर हो चुके हैं। चलो ठीक है, इतनी बात हमको समझ में आ गई। फिर यहाँ पे क्या हुआ कि भाई यहाँ पर जितने भी युग्मक थे किसमें, नर में, ठीक है, ये सभी क्या करते हैं, समसूत्री विभाजन करते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर क्या करते हैं, ये समसूत्री विभाजन करते हैं। समसूत्री विभाजन ये क्यों करते हैं यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर ये क्या काम करते हैं, समसूत्री विभाजन करते हैं, ठीक है। इसलिए करते हैं क्योंकि इनके पास सिर्फ 16 गुणसूत्र होते हैं। अगर यहाँ पे अर्धसूत्री होगा भाई, अगर इनके ये अर्धसूत्री होगा तो क्या होगा भाई, 16 का आधा कितना हो गया है, 8 हो गया। तो भाई अगर 16 का आधा 8 हो गया तो इसमें तो खाली 8 गुणसूत्र रह जाएंगे, तो ये अपने युग्मक में क्या देंगे, अपने युग्मक में क्या देंगे। इसी वजह से ये यहाँ पर अर्धसूत्री ना होके समसूत्री विभाजन करते हैं, ताकि ये जो इनके 16 गुणसूत्र हैं वो 16 गुणसूत्र रानी मधुमक्खी के पास शुक्राणुओं के द्वारा पहुंच जाए। अब रानी मधुमक्खी में क्या हो रहा है कि भाई इसमें तो 32 है, लेकिन यहाँ कितना हो रहा है, यहाँ अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है। यहाँ अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है तो क्या मिला भाई, 16 तो यहाँ नर से आए, है ना, और रानी से कितने आए, 16 रानी से आ गए, तो टोटल कितने हो गए, हाँ 32, यानी कि टोटल 32 गुणसूत्र हो गए, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको, टोटल कितने हो गए, 32 गुणसूत्र हो गए।
चलो, मुझे लगता है कि यहाँ तक आप सबको समझ में आ गया होगा बिना किसी कंफ्यूजन के। इतनी बात फटाफट से देखो, समझो और मुझे बताओ कि किस किस को समझ में आ गई है। अगर मैं बत्तीस गुणसूत्रों की यहाँ पर बात करती हूँ तो भाई कैसे बात करेंगे? हम्म चलो देख लेते हैं, समझा देती हूँ एक बार। हमने क्या बोला, ये जो मधुप होती है इसमें कितने बत्तीस गुणसूत्र हैं। देखो समझो, हमने क्या कहा, इसमें बत्तीस गुणसूत्र हैं, ठीक है। अब ये जो बत्तीस गुणसूत्र है, ठीक है, लो ऐसे बनाते हैं इसको। जब मैं अर्धसूत्री विभाजन करूंगी यहाँ पर तो क्या मिला मुझे, सोलह तो यहाँ गए और सोलह यहाँ गए, ठीक है, सोलह यहाँ गए, सोलह यहाँ गए। फिर यहाँ क्या हुआ, यहाँ पर जब नर के साथ निषेचन होगा, है ना, लो ये रहा नर, नर के साथ जब निषेचन की क्रिया हुई तो नर के पास कितने, सोलह हैं, ठीक है, नर के पास कितने, सोलह है। और ये मादा के शरीर के अंदर, मतलब जब ये क्या करेंगे, संलयन होगा तो कितने बना देंगे, ये बत्तीस गुणसूत्र बनेंगे, ठीक है। ये जो बत्तीस गुणसूत्र बनेंगे ये सारे के सारे क्या होते हैं, कामगार होते हैं। सारे के सारे क्या बनते हैं, ये कामगार मधुमक्खी होते हैं, जितने भी यहाँ बनते हैं, ठीक है। वही अगर मैं इसकी बात करती हूँ, ये जो बचे हुए सोलह हैं, ठीक है, तो ये क्या होते हैं, ये बिना निषेचन, बिना निषेचन के क्या होता है, हाँ, ड्रोन बन जाते हैं, ड्रोन बन जाते हैं। कैसे बन जाते हैं, अनिषेक जनन, अनिषेक जनन के द्वारा, ठीक है। यानी कि इसको कितना मिला, सोलह गुणसूत्र मिले, और ये क्या हुआ, हाँ, ये हुआ आपका एन, यानी कि अगुणित। अभी क्लियर हुआ कि बत्तीस होते हैं रानी में, जिसमें से सोलह क्या हुआ, बिना निषेचन के ड्रोन बन गए, यानी कि नर बन गए, है ना, यानी कि नर बन गए। और कैसे बने भाई, अनिषेक जनन के द्वारा बन गए, जिनमें सोलह गुणसूत्र है, और ये क्या होते हैं, अगुणित होते हैं। वही ये जो सोलह गुणसूत्र थे ये नर के सोलह गुणसूत्र के साथ मिले, और इन्होंने क्या किया, बत्तीस गुणसूत्र बनाया, और ये सारे के सारे क्या बने, कामगार मधुमक्खियां बनी, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, है ना, बिल्कुल कंफ्यूजन वाली बात नहीं थी, बहुत मजा आया इसको समझने में। <coughs> हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं। करनी भी चाहिए भाई, बहुत ही जरूरी है, ट्वेल्थ क्लास की जो बात है, है ना।
चलो फिर इस पढ़ाई के सफर को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं आज के अपने इस टॉपिक के बारे में। तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं भाई अपने चैप्टर के बारे में कि वंशा वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत के बारे में, ठीक है। तो आज हम क्या पढ़ेंगे, उत्परिवर्तन और वंशा वंशावली विश्लेषण के बारे में हम बात करेंगे, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म ये दो चीजें आज आपको कवर करनी है। देखते हैं इस सफर में आज हम कहाँ तक जाते हैं, ठीक है ना। चलो फिर यहाँ पे हमें क्या बात करनी है, सबसे पहले सबसे पहले हम देखेंगे भाई उत्परिवर्तन के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। क्या बात करेंगे हम, उत्परिवर्तन, ठीक है, उत्परिवर्तन जिसको हम क्या बोलते हैं, म्यूटेशन बोलते हैं। जिसको हमने क्या बोला, म्यूटेशन बोला, ठीक है, म्यूटेशन बोला। अब उत्परिवर्तन का मतलब क्या है, उत के साथ परिवर्तन आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं कि भाई परिवर्तन हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। उत्परिवर्तन यानी कि परिवर्तन की कुछ ना कुछ क्रिया हो रही है। तो इसको हम क्या कह सकते हैं कि ये वो क्रिया है, ये वो क्रिया है जिसमें क्या होता है, डीएनए अनुक्रम में बदलाव होता है। ये वो क्रिया है, है ना। अब परिवर्तन है तो कोई ना कोई क्रिया तो हो रही होगी, तो ये वो क्रिया है जिसमें क्या हो रहा है, जिसमें क्या है, जो डीएनए है, है ना, डीएनए का जो अनुक्रम है, डीएनए का जो अनुक्रम है उसमें क्या हो रहा है, बदलाव, है ना। क्या हो रहा है, बदलाव हो रहा है, ठीक है। कैसे, चलो समझते हैं। हम्म ये क्या है, ये लो जी, ये हमारा एक डीएनए का क्रम है, ठीक है, इस तरीके से। अब इसके ऊपर क्या है, हमें पता है जीन होते हैं, यानी कि क्या होते हैं, खंड होते हैं, है ना, ठीक। सपोज करो ये यहाँ पे क्या है, जीन है, ये ये वाला, ठीक है, ये नहीं, ये वाला, यहाँ पर इसके ऊपर जीन है, ये क्या होता है, खंड होता है, हमको मालूम है, ठीक है। अब ये क्या करता है, ये लक्षणों को क्या करता है, लक्षणों का निर्धारण करता है, है ना, क्योंकि ये एक क्या वंश से दूसरे वंश में जाता है, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, लक्षणों का निर्धारण। अब इस जीन के अंदर कोई भी परिवर्तन हो रहा है, हम्म अब इस जीन के अंदर अगर कोई भी परिवर्तन है, ये जो जीन है इसमें कोई भी परिवर्तन हो रहा है, ठीक है, कोई भी परिवर्तन हो रहा है तो वो क्या कहलाता है, हाँ, कोई भी परिवर्तन क्या कहलाएगा, बताओ क्या कहलाएगा भाई? अरे सिंपल सी बात है, कोई भी परिवर्तन ये उत्परिवर्तन कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बात हो रही है कि भाई ये वो क्रिया है जिसमें डीएनए के जो अनुक्रम है, यानी कि जो खंड है, ठीक है, वहां पे जो भी बदलाव हो रहा है वो क्या है, उत्परिवर्तन यानी कि क्या है, म्यूटेशन है, ठीक है। चलो फिर ये देखो इस तरीके से हमारे ये सब क्या होते हैं, ये डीएनए का अनुक्रम है, ठीक है। अगर इस अनुक्रम में कोई भी बदलाव हो रहा है तो वो उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन कहलाता है, ठीक है ना। करेक्ट इतनी चीज हाँ समझ में आई। चलो फिर ओके, हम्म, तो यहाँ हम क्या कह सकते हैं कि डीएनए में क्या होता है, एन टू बेस होता है, ठीक है। अगर मैं डीएनए की बात करती हूँ तो डीएनए में क्या है, एन टू बेस है, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्रम है वो क्या करते हैं, बिगड़ जाते हैं, ठीक है, बिगड़ जाते हैं, ठीक है। और उससे क्या होता है, परिवर्तन होता है। उससे क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। तो परिणाम स्वरूप हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं भाई जीन में परिवर्तन, ठीक है। हम क्या कह सकते हैं कि जो जीन है, इस जीन में परिवर्तन, ठीक है, जीन में परिवर्तन कैसे, जीनोटाइप में, जीनोटाइप बदले चाहे, है ना। तो जीन में परिवर्तन क्या हो गया भाई, <coughs> जीनोटाइप में चेंज हो रहा है, ठीक है। और फिजिकल चेंज यानी कि अगर मैं फिजिकल चेंज की बात कर रही हूँ, फिजिकल चेंज की बात कर रही हूँ तो वो क्या होगा, फिनोटाइप, है ना, फिनोटाइप, ठीक है। तो यहाँ पर जब जीन में परिवर्तन होगा तो वो जीनोटाइप कहलाएगा, और जब फिजिकल चेंज हो जाएगा तो वो फिनोटाइप कहलाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे बहुत आसानी से देख सकते हो आप कि किस तरीके से इसमें क्या हो रहा है, उत्परिवर्तन, यानी कि ये क्या हमारा क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के अंदर ये क्या हो रहा है, देखो अनुक्रम है डीएनए का, ये टूटा है ना, ये टूट गया, अलग हो गया, और दूसरा आके देखो इससे जुड़ रहा है, है ना, दूसरा आके इसके साथ यहाँ पर जुड़ रहा है। तो ये क्या है, यही है आपका क्या, म्यूटेशन, ठीक है। ओके चलो अब यहाँ पर क्या समझते हैं कि ये जो म्यूटेशन शब्द है, यानी कि ये जो उत्परिवर्तन है, किसने दिया था ये, ह्यूगो, ह्यूगो डी ब्रिज, ठीक है, ह्यूगो डी ब्रिज ने दिया था, ठीक है। <clears throat> इस चीज को याद रखना कि किसने दिया था, ह्यूगो डो, ह्यूगो डी ब्रिज ने दिया था, ठीक। चलो अब हमारे पास क्या आते हैं कि भाई उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन के कारण क्या है, ठीक है। देखो म्यूटेशन मतलब जीन में जो भी बदलाव हो रहा है उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे कारण में दो कारण हम स्पेशली लेके चलते हैं जिसको हम क्या करते हैं, इंक्लूड कर लेते हैं, ठीक। कौन से हैं, एक तो भौतिक कारण हो गया है और दूसरा रासायनिक कारण। तो जितने भी अगले कारण हो जाएंगे या तो वो भौतिक कारण कहलाएंगे या रासायनिक कारण। तो जितने भी कारण हैं उन दोनों को क्या, उन सभी कारणों को दो में डिवाइड कर दिया, एक फिजिकल एक केमिकल। हम्म, तो हमने क्या बोला, ये दो है, ये क्या हो गया? भौतिक हो गया, ठीक, भौतिक कारण, जिसको हमने क्या बोला? फिजिकल, है ना, फिजिकल, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया हमारा? रासायनिक कारण, ठीक है, यानी कि ये क्या है? केमिकल है, केमिकल की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है, ओके। इतनी बात क्लियर। ये हम फिजिकल कारण की बात कर रहे हैं, वो केमिकल कारण की बात कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, तो अब इसको हम क्या कह सकते हैं, अ, अगर हम किसकी बात करते हैं, चलो पहले मैं रासायनिक की बता देती हूँ। तो रासायनिक में हमारे पास क्या आता है भाई? धूम्रपान आ जाता है, ठीक है, धूम्रपान, ठीक है। धूम्रपान से क्या मिलता है हमको? धुआं मिलता है, है ना। धूम्रपान से क्या मिला? धुआं मिला, ठीक है। अब ये जो धुआं है, ये जो धुआं है, ये क्या है? ये ये तो रसायन है, है ना, ये तो क्या है? केमिकल है ये, ठीक है, केमिकल है। अब ये रसायन क्या करेगा, जब ये किसी बॉडी में जाएगा तो वहां ऑब्वियस सी बात है कि कुछ ना कुछ चेंज वहां पर करेगा। जब ये किसी की बॉडी में जाएगा तो कुछ ना कुछ चेंज तो करेगा ना, केमिकल है भाई, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं कि ये क्या करेगा, ये रसायन, ये जो बॉडी सेल होती है, है ना, या फिर जिसको हम शरीर की कोशिका बोलते हैं, <coughs> क्या करेगा ये, उस पर असर डालेगा। बॉडी सेल के ऊपर क्या करेगा, असर डालेगा, असर डालेगा, ठीक है, असर डालेगा। अब क्या हो गया, मैं कहती हूँ कि भैया ये धूम्रपान में धुआं है, धुएं में रसायन है, रसायन क्या कर रहा है, बॉडी सेल पे असर डाल रहा है और क्या कर रहा है, चेंज ला रहा है, ठीक है। असर डाल के क्या कर रहा है, ये चेंज लाएगा, ठीक है। किसमें चेंज लाएगा, ये सवाल आता है यहाँ पर, किसमें चेंज लाएगा? ऑब्वियस सी बात है जीन्स में लाएगा, है ना। किसमें ला रहा है ये, ये ला रहा है जीन्स में, ठीक है। किसमें ला रहा है ये, जीन्स में चेंज ला रहा है, ठीक है। और जीन्स कहाँ होते हैं हमारे, डीएनए में। डीएनए कहाँ है, क्रोमोसोम्स यानी कि गुणसूत्र में, ठीक है। और जब जीन्स में चेंज ला रहा है तो क्या बीमारी बनाएगा ये, ये कैंसर सेल बनाएगा, ठीक है। इसने क्या बना दी, कैंसर सेल या कैंसर कोशिका बना दी, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर कि भाई अल्टीमेटली ये जो रसायन है ये घूम फिर के क्या बना रहा है, कैंसर सेल बना रहा है। हम्म, ये जो रसायन है घूम फिर के कैंसर सेल बना रहा है। वहीं अगर मैं फिजिकल रीजन की बात करती हूँ, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, यहाँ पर हम क्या कहेंगे, जहाँ थोड़ी सी क्या पावर लग जाती है, इसमें क्या होती है, थोड़ी सी पावर या मतलब हम कह सकते हैं कि शक्ति भी लग रही है, है ना। यहाँ क्या लग रही है, थोड़ी सी पावर बोल दो या शक्ति बोल दो, ठीक है, एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं हम इसका, एक्सरे मान लो, क्योंकि बहुत ज्यादा पावर होती है एक्सरे में। ठीक है, एक्सरे क्या करता है, अगर मैं बताऊं कि एक्सरे क्या करता है तो ये जीन को क्या करता है, प्रॉब्लम देता है। ठीक है, ये जीन में क्या करता है, प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। ये क्या करता है, जीन में एक्सरे क्या करेगा, जो जीन होगा जीन में क्या करेगा, बदलाव लाता है। जीन में क्या करेगा, बदलाव लाएगा, बदलाव लाता है। ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, परिवर्तन होता है। ठीक, जिसकी वजह से क्या हुआ, परिवर्तन हो गया। हम्म, एक हमने एक्सरे ले लिया। अब आता है गामा रेज। अगर मैं गामा रेज की बात करूंगी, ठीक है, तो गामा रेज भी यही काम करेंगे। ठीक है, यूवी रेज की बात करूंगी, लो हमारे गामा रेज आ गए, है ना, फिर यूवी रेज आ गए। यूवी रेज को हम क्या बोलते हैं, है पैराबैंगनी। ठीक है, ये क्या करेंगे, ये सारे के सारे जो नॉर्मल सेल होंगी ना, ये सारे के सारे नॉर्मल सेल को कैंसर सेल में क्या कर देते हैं, बदल देते हैं। ये सारे के सारे क्या करेंगे, हम्म, ये सारे के सारे क्या करेंगे, म्यूटेशन करेंगे। ये सारी की सारी चीजें क्या करती हैं, ये म्यूटेशन का काम करती है, यानी कि उत्परिवर्तन करती हैं। और ये क्या करती हैं, जो नॉर्मल सेल होती हैं, जो नॉर्मल सेल बोलो या नॉर्मल कोशिका होती है, उसको बदलती है। किस में बदलती है, कैंसर सेल में या फिर कैंसर कोशिका में। ठीक है, ये दोनों चीजें आप सबको क्लियर हो गई। हम्म, क्लियर है ना यहाँ तक, कोई डाउट तो नहीं है? और मुझे लगता भी नहीं है कि यहाँ पे कोई डाउट होना चाहिए, इतना प्यारे और इजी तरीके से यहाँ एक एक चीज लिखी गई है, तो आपको वो चीजें समझ में आनी चाहिए, है ना। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं, या फिर इसको एक बार और समझा दूं तो चलो समझते हैं कि कारण क्या है। जितने भी कारण हैं, देखो यहाँ पे एक दो तीन कारण तो मैंने यहाँ लिख दिए हैं, है ना, एक कारण मैंने वहां लिख दिया है, तो चार कारण तो ये हो गए, इसके अलावा भी कारण हो सकते हैं, लेकिन बुक के हिसाब से हमने आपको यही कारण बताए हैं। हम्म, तो भाई ये जो फिजिकल कारण जो है, जिन्हें हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ठीक है, तो उनको क्या है भाई, देख तो हम धुएं को भी सकते हैं, लेकिन वो जो चेंज कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो जीन के अंदर कर रहे हैं, पहले जीनोटाइप में असर कर रहे हैं सीधे, ठीक है। लेकिन ये जो फिजिकल है, ठीक है, ये क्या कर रहा है, पहले वो तो शरीर के अंदर जा रहा है ना सीधे, है ना, रसायन अंदर जा रहा है ये तो, लेकिन क्या हो रहा है, बाहर से जा, बाहर, मतलब अगर मैं एक्सरे की बात करती हूँ, ठीक है, ये यूवी रेज की बात करती हूँ, तो ये इस तरीके से मतलब कई सारी चीजों को अंदर भेदने के बाद ये जा रहा है, ठीक है, स्किन को भेदेगा ना तो कई सारी लेयर्स आ जाती है, उसको भेदने के बाद अंदर जाएगा, फिर म्यूटेशन करेगा, है ना।
तो चलो, तो हमने क्या बोला कि यहाँ पर ज्यादा शक्ति लगती है, हमने क्या बोला, जहां थोड़ी शक्ति ज्यादा लगती है, ठीक है, किससे, केमिकल के अगर हम कंपेयर करते हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमने तीन एग्जाम्पल लिए, एक्सरे, गामा रेज और यूवी रेज। ये क्या कर रहे हैं भाई, ये जीन में बदलाव लाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से परिवर्तन होता है, और ये परिवर्तन क्या कहलाता है, उत्परिवर्तन कहलाता है, यानी कि म्यूटेशन कहलाता है। हम्म, ये क्या म्यूटेशन क्या करता है भाई, जो नॉर्मल सेल होती है उसको बदल देते हैं कैंसर सेल में। और यहाँ पर ये जो रसायन है, यहाँ तो देखो किरणें हैं, रेज की बात हो रही है, लेकिन यहाँ रसायन है, है ना, यहाँ रसायन है। ये रसायन क्या कर रहा है, ये बॉडी सेल्स के ऊपर असर, तो ये भी बॉडी सेल्स के ऊपर डाल रहा है ना, है ना, ये भी बॉडी सेल के ऊपर असर डाल रहा है, लेकिन यहाँ रसायन डाल रहा है, यहाँ रेज डाल रही है। अंतर इतना है, दोनों कर का, का अपना अपना काम बराबर रहे हैं कि दोनों अल्टीमेटली कैंसर सेल बना रहे हैं, लेकिन दोनों क्या कर रहे हैं, ये रसायन यानी केमिकल कर रहा है और ये क्या कर रहे हैं, रेज। सिर्फ इतना डिफरेंस है, ठीक। चलो आगे बढ़ जाते हैं। हम्म, देखो यहाँ हमने क्या पढ़ा, यहाँ पढ़ा हमने कारण, यहाँ पढ़ेंगे हम प्रकार, ठीक है। तो अगर मैं प्रकार कर बताती हूँ कि इसके प्रकार की बात करते हैं तो दो प्रकार हैं इसके, हम्म? दो प्रकार हैं। पहला हमारा क्या हो गया, क्रोमोसोमल, क्रोमोसोमल उत्परिवर्तन, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया, जीन परिवर्तन। दूसरा क्या हो गया, जीन परिवर्तन, ठीक। जीन परिवर्तन क्या होता है, जहां जीन में बदलाव आ रहा है, ठीक है। जीन परिवर्तन क्या हो गया, उत्परिवर्तन, उत्परिवर्तन। तो जीन उत्परिवर्तन मतलब जहां पर जो जीन होते हैं उनके अंदर क्या हो रहा है, उनके अंदर बदलाव हो रहा है, है ना, जीन्स के अंदर। यहाँ मैंने क्या बोला, यहाँ जो जीन्स हैं, जीन्स में क्या हो रहा है, बदलाव, ठीक है। यहाँ क्या है, जीन्स में बदलाव हो रहा है, ठीक है। जब जीन उत्परिवर्तन की बात हो रही है, मैं क्रोमोसोम उत्परिवर्तन की बात कर रही हूँ, यानी कि यहाँ पर जो बदलाव है वो कहाँ है, क्रोमोसोम में है, ठीक है। यहाँ पर जो बदलाव है वो कहाँ है, गुणसूत्र बोलो या क्रोमोसोम बोलो, ठीक है। चलो समझ गए। अब ये जो जीन उत्परिवर्तन है ये दो प्रकार का है। हुँ? अब जो जीन उत्परिवर्तन है ये दो प्रकार का है। चलो ये दो प्रकार जान लेते हैं इसके, ठीक है। पहला क्या है, बिंदु उत्परिवर्तन। पहला क्या है, बिंदु उत्परिवर्तन, ठीक है, यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, पॉइंट म्यूटेशन बोलते हैं। इसको अभी लिखते हैं। पहले दूसरा क्या है, फ्रेम शिफ्ट, फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन। ठीक है, फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन। तो ये जो फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन है ये तो खुद ही इंग्लिश का नाम है, ठीक है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो बिंदु उत्परिवर्तन है ये क्या है, पॉइंट म्यूटेशन। ठीक है, ये क्या है, पॉइंट म्यूटेशन है। ठीक, चलो ओके, तो यहां पर हमने क्या बोला, एक चीज समझो। अच्छा हम्म, चलो ब्लू लेते हैं कि मैंने कहा ये क्या है, डीएनए है। ठीक है, इसको समझने से पहले ये समझो, मैंने कहा ये डीएनए है, डीएनए में नाइट्रोजन बेस होते हैं, है ना, नाइट्रोजन बेस होते हैं डीएनए में। ठीक है, क्या होते हैं, एक तो प्यूरीन होता है, है ना, और दूसरा क्या हो गया आपका, प्राइमिडीन। हम्म, क्या हो गया, एक तो प्यूरीन हो गया, है ना, प्यूरीन, और दूसरा क्या हो गया, प्राइमिडीन। ठीक, अब इसमें क्या होता है हमारे पास, इसमें हमारे पास होता है ए और जी, और इसमें क्या होता है हमारे पास, सी और टी, ये होता है। ठीक, अब अगर मैं यहां पर बात करती हूं एक डीएनए सीक्वेंस की, चलो यहां लिखते हैं। हाँ, अगर अब मैं एक डीएनए सीक्वेंस की बात कर रही हूँ, व्हाइट कलर से बनाते हैं, ज्यादा दिखाई देगा। हम्म, ठीक है ना, किसकी, पहले बिंदु उत्परिवर्तन की बात हो रही है, ठीक है, इसके डीएनए सीक्वेंस की बात कर रही हूँ, यहां लिख देती हूँ कि हम बात कर रहे हैं पॉइंट म्यूटेशन की बात कर रहे हैं हम। यहां पर एक डीएनए सीक्वेंस की हम बात कर रहे हैं, यानी कि डीएनए अनुक्रम की बात कर रहे हैं। ठीक है, जो यहां पे क्या है, इस तरीके से three to five dash, hmm, three to five dash और five dash to three dash. ठीक है, अब हमने बोला कि हमको मालूम है कि क्या है, ए के साथ क्या है, टी है, हम्म, सी के साथ क्या है, हाँ जी है। ठीक, उसके बाद क्या है अपना, जी के साथ क्या है, हम्म, आ, जी के साथ सी है, फिर ए के साथ क्या है, फिर से टी है, फिर सी के साथ क्या है, जी है। हम लेट सपोज कर रहे हैं कि ऐसा है, ठीक है, कि इस तरीके से इस तरीके से ऐसे बने हुए हैं और so on so on so on, ठीक है। यहाँ पर ये ऐसा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो डीएनए के नाइट्रोजन क्षार में जब परिवर्तन हो रहा है, यानी कि अगर इस ए के साथ सपोज करो टी को आना था, ठीक है ना, कि इस ए के साथ किसको आना था, टी को आना था, लेकिन इस टी के बदले यहाँ पर सी आ जाता है, टी के बदले यहाँ पर सी आ गया, ठीक। उसके साथ साथ मैं कहूँ कि एक और, चलो एक तो चेंज आएगी है, एक भी चेंज आएगा तब भी उत्परिवर्तन हो जाएगा, हम्म, तब भी, लेकिन वो क्या हो रहा है कि एक पॉइंट पे हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, एक पॉइंट है कि इस पॉइंट पे बदलाव हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर एक पॉइंट पे बदलाव हो रहा है कि टी के बदले यहाँ पर सी आ गया, तो ये क्या कहलाएगा हमारा, ये कहलाएगा हमारा क्या, बिंदु उत्परिवर्तन। कि भाई जब जो नाइट्रोजन क्या है, जब नाइट्रोजन, जब डीएनए के, डीएनए के नाइट्रोजन बेस या नाइट्रोजन क्षार बोलो, ठीक है, में क्या हो रहा है, परिवर्तन, ठीक है। जब नाइट्रोजन क्षार में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, तो वो क्या कहला रहा है आपका, बिंदु उत्परिवर्तन, यानी कि पॉइंट म्यूटेशन। और इसका बढ़िया सा एक एग्जाम्पल क्या है आपका, हाँ, sickle cell, sickle cell anaemia. क्या है, सिकल सेल एनीमिया, इसका एग्जाम्पल आ गया, ठीक। चलो अगर मैं अब फ्रेम शिफ्ट की बात करती हूँ, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन की यहाँ पर बात हो रही है, तो यहाँ मैं क्या बोलूंगी, चलो डीएनए सीक्वेंस लेते हैं फिर से यहाँ पर, है ना, डीएनए सीक्वेंस यानी डीएनए अनुक्रम, ठीक है। हमने क्या बोला, थ्री टू फाइव डैश, यहाँ पे भी बोलेंगे हम, हम्म, three two five dash, five dash two three dash, ठीक। चलो ठीक है, अब हमने बोला यहाँ ए है हमारा, ए के साथ क्या है, टी है, यहाँ पर हमारा सी है, सी के साथ क्या है, जी है, यहाँ पर हमारा ए है, फिर यहाँ पे हमारा टी है, फिर यहाँ पे ए है, इस तरीके से सपोज कर रहे हैं हम, ठीक है। यहाँ पर हमने सिर्फ और सिर्फ क्या किया है, यहाँ पर सिर्फ हम सपोज कर रहे हैं, ठीक है, कि हम यहाँ पे सपोज करके चल रहे हैं कि हाँ ऐसा हो रहा है, हम मान रहे हैं कि भैया ए के साथ टी आ गया, सी के साथ, ठीक है, जी आ गया, ए के साथ फिर टी, फिर ऐसे, फिर ऐसे, so on so on so on, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब यहाँ के डीएनए में जो नाइट्रोजन क्षार मौजूद है, ठीक है, इसको कैसे लिखेंगे हम कि जो डीएनए है, ठीक है, इस डीएनए का जो नाइट्रोजन क्षार है, ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, क्षार में बढ़ते और घटते, बढ़ते और घटते ठीक है, क्या होते हैं? हम्म, ये जो है T G T A G, ये जो है ये क्या होते हैं? यहाँ पे ये बेस नाइट्रोजन क्षार जो हो रहे हैं, ये नाइट्रोजन क्षार या तो बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं। ठीक है, ये जो क्या कर रहे हैं नाइट्रोजन क्षार, डीएनए में जो नाइट्रोजन क्षार है वो बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं, जो आगे चल के क्या बनाते हैं भैया, आगे चल के कोडॉन बनाने का काम करते हैं ना, जो क्या बनाते हैं, कोडॉन बनाते हैं आगे चल के, है ना, कोडॉन बनाने का काम करते हैं। तो भाई अगर यहाँ पर क्या है आरएनए गलत बन गया तो कोडॉन भी गलत बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पर कोडॉन गलत हो जाएगा। जब यहाँ पर सीक्वेंस ही गलत होगा तो क्या होगा, जब सीक्वेंस गलत होगा तो भैया कोडॉन भी गलत हो जाएगा। ठीक है, और मतलब यहाँ होता क्या बेसिकली कि कभी-कभी यहाँ जो सीक्वेंस बन रहा है कभी-कभी बढ़ गए हैं और घट गए हैं। तो भाई जब ये सीक्वेंस हमारा जो है, जो कोडॉन हमारे हैं ये गलत बन रहा है तो सब कुछ गलत हो जाएगा। सिंपल सी बात इतनी है। तो यहाँ पर इनमें क्रम में बदलाव हो रहा है और यहाँ पर एक पॉइंट पे बदलाव हो रहा है। ठीक है ना, क्लियर ना इतनी बात है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं भाई वंशावली विश्लेषण की, यानी कि पेडिग्री एनालिसिस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ठीक है, पेडिग्री एनालिसिस मतलब क्या होता है कि भाई जो पीढ़ी दर पीढ़ी कोई सी बीमारी है उसके बारे में, जो आनुवंशिक विकार चल रहा है उसके बारे में जानना। वंशावली यानी कि जो वंश है उसके क्या हो रहा है, वंश का विश्लेषण हो रहा है, उसके हम एनालिस, एना, एनालिसिस कर रहे हैं। ठीक है, किसी जनरेशन के बारे में, किसी वंश के बारे में हम पर्टिकुलर चीजों के बारे में पढ़ रहे हैं कि अच्छा पहला वंश ये था, दूसरा ये था, तीसरा ये था, चौथा ये था, फिर so on so on so on, और ऐसे पहले से लेके जो वंश चला आ रहा है, ऐसी कौन सी चीजें जो हेरिडिटी में एक दूसरे से मिल रही है और वो पास ऑन हो रही है। ठीक, तो इसको हम क्या बोलेंगे यहाँ देख लेते हैं। तो हमने क्या बोला, इसको पेडिग्री एनालिसिस बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम, इसको पेडिग्री एनालिसिस। ठीक है, क्या बोलते हैं हम इसको, पेडिग्री एनालिसिस बोलते हैं। होता क्या है ये, ये क्या होता है, आनुवंशिक विकार के लिए इसको हम इस्तेमाल करते हैं। किस लिए यूज किया हमने इसका, जो आनुवंशिक विकार होता है उसके लिए इसका क्या होता है, उपयोग होता है। ठीक है, जो आनुवंशिक विकार है उसके लिए क्या होता है, इसका उपयोग किया जाता है। क्लियर इतनी बात है ना। चलो आगे समझते हैं इसको। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो पेडिग्री एनालिसिस है इसको हम क्या बोलते हैं, ये जो वंशावली है इसको हम और क्या कहते हैं, इसको हम एक और नाम से जानते हैं, यानी कि वंश वृक्ष भी कहते हैं।
इसको हमने क्या बोला, वंश वृक्ष भी कहते हैं इसको, ठीक है। इसके साथ साथ एक और चीज भाई कि ये क्या होता है, वंश बनने के बाद ही सिर्फ इसका इस्तेमाल हो सकता है। ये जो वंश वृक्ष है इसका इस्तेमाल कब हो सकता है, जब वंश क्या होता है, जो वंश होता है वंश बनने के बाद, ठीक है, वंश बनने के बाद ही सिर्फ क्या होता है, इसका इस्तेमाल होता है, ठीक। हाँ चलो, हमने क्या बोला कि वंश बनने के बाद ही इसका सिर्फ इस्तेमाल होता है। ओके चलो क्लियर हो गई इतनी बात, आगे बढ़ते हैं। तो हम इसे क्या कह सकते हैं कि भाई इस प्रक्रिया में किसी जो पीढ़ी होती है, कोई सी भी पीढ़ी है, आगे लिखें क्या, चलो यहीं लिख देते हैं कि हम क्या कह सकते हैं कि भाई इसमें क्या हो रहा है, इस प्रक्रिया, इस प्रक्रिया में क्या हो रहा है, हाँ किसी विशेष, किसी विशेष क्या हो रहा है यहाँ पर, हाँ किसी विशेष लक्षण का पीढ़ी दर पीढ़ी विश्लेषण हो रहा है, पीढ़ी दर पीढ़ी क्या हो रहा है, विश्लेषण हो रहा है, ठीक है, क्या हो रहा है, विश्लेषण। तो हमने क्या बोला, वंशावली विश्लेषण क्या है कि भाई इस प्रक्रिया में क्या हो रहा है, किसी विशेष लक्षण का पीढ़ी दर पीढ़ी विश्लेषण हो रहा है। जैसे कि मैंने आपको क्या बोला, कोई आनुवंशिक विकार है या एक्स वाई जेड कुछ भी हो रहा है ना, ठीक है, कि एक ये है वंश, एक ये है, एक ये है, एक ये है, सो ऑन चले जा रहे हैं। तो पहले में जो पहले से दूसरे में गया, दूसरे से तीसरे में, तीसरे चौथे में, चौथे से पांचवे में, ऐसे वंशों में एक से बढ़, मतलब ऐसे वंशों में क्या हो रहा है, पास ऑन हो रहा है, ठीक है ना। तो कोई पर्टिकुलर लक्षण उसके बारे में पढ़ना, जानना, वो क्या है भाई, वो है पेडिग्री एनालिसिस, ठीक, या फिर जिसको हमने क्या बोला, वंशावली विश्लेषण बोला। हम्म चलो, हम्म चलो थोड़ा समझ लेते हैं। हम्म क्या समझते हैं कि भाई मानव समाज में वंशागत विकारों की बात पुराने समय से चली आ रही है। हमारे समाज में हम जैसे कभी-कभी बात करते हैं कि ओके ये एक पर्टिकुलर चीज है, अच्छा ये तो तुम्हारे दादा परदादा में भी बीमारी थी, ऐसी बोलते हैं ना कि अच्छा ये तो उसको भी थी तुम्हारे परिवार में, अच्छा उससे थी तो तुम्हें भी हो गई है, या तुम्हारे पापा को थी तो तुमको हो गई, तुम्हारी मम्मी को तो तुमको हो गई। इस तरीके की बातें होती हैं जनरली घरों में, कभी अगर बैठो साथ में तो सुनना, ठीक है। इसका क्या आधार था? इसका आधार था कुछ परिवारों में विशेष लक्षणों के वंशबद्ध रहने की अवधारणा। हम्म?
मेंडल के कार्य की पुनः खोज के बाद मानव के लक्षण प्रतिरूपों की वंशागति के विश्लेषण की बात प्रारंभ हुई। ठीक है, जब हमारे मेंडल जी ने जो काम किया था उसकी जब पुनः खोज की थी, उसके बाद जो उनके लक्षण थे उसके जो प्रतिरूप की वंशागति के जो विश्लेषण की बात हुई थी तब शुरू हुई थी। इसके बाद उनकी खोज को पुनः क्या करने के बाद, क्या बोलते हैं, कार्य की पुनः खोज के बाद, ठीक है। ये स्पष्ट है कि मटर के पौधे और अन्य जीवों के लिए किए गए तुलनात्मक संकर प्रयोग मानव में संभव नहीं है। यहाँ पे कहने का मतलब ये, जो प्रयोग मटर पे किए गए थे ना, तो वो प्रयोग अगर इंसानों के ऊपर करेंगे तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो सिर्फ मटर के लायक ही थे। इसलिए यह विकल्प रह जाता है कि विशेष लक्षण की वंशागति के संबंध में वंश के इतिहास के बारे में पढ़ा जाए। ठीक, कई पीढ़ियों तक जारी लक्षणों के ऐसे विश्लेषण को हम क्या बोलते हैं, वंशावली विश्लेषण कहते हैं। कई पीढ़ियों तक, मैंने क्या बोला, एक से दूसरी, दूसरी तीसरी, तीसरी चौथी, चौथी से पांचवी, so on so on so on so on so on. हम्म, तो ऐसे जितने भी क्या हो रहे हैं कि एक वंश से जो है चली जा रही है बीमारियां, चली जा रही है, चली जा रही है, चली जा रही है, ठीक, तो उसको हमने क्या बोला, वंशावली विश्लेषण। ठीक, इस प्रक्रिया में वंश वृक्ष या फिर जिसको हमने फैमिली ट्री बोला, में एक विशेष लक्षण का पीढ़ी दर पीढ़ी विश्लेषण किया जाता है। अब फैमिली ट्री ऐसे नहीं कि स्कूल में बोल दो कि बच्चों ये क्या है आपका, ये पेड़ है और इस पेड़ के ऊपर क्या है, अपनी फैमिली ट्री बनानी है, कि इसमें क्या करना है आपको, इसमें आपको अपने दादा परदादा, मम्मी पापा, मामा चाचा, नाना नानी सबकी फोटो लगानी है, ये आपका क्या है, फैमिली ट्री है। यहाँ पे ऐसा नहीं करना है, यहाँ पर हमको उनका नाम नहीं जानने या लिखने नहीं है, यहाँ पर हमको क्या बात करनी है, यहाँ पर हमको बात करनी है भाई किसके बारे में, जो बीमारियां चली आ रही हैं आपके पूर्वजों के टाइम से, किसी पर्टिकुलर एक लक्षण में बदलाव के कारण, कि हाँ हो सकता है बहुत पहले किसी के परदादा के परदादा के परदादा के परदादा में रही हो, तो भैया उससे उनके बेटे में, उससे उनके बेटे में, उससे उनके उनके बेटा या बेटी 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 बेटा बेटा, मतलब कुछ भी हो सकता है। कि हो सकता है किसी के दादा को कोई बीमारी है, दादा से उनकी बेटी में गई, यानी कि आपकी बुआ हुई, या हो सकता है कि उनके बेटे में गई, हो सकता है आपके पापा हो वो या आपके चाचा हो, ठीक, या आपकी मम्मी को कोई बीमारी थी, मम्मी की जो बीमारी है वो हो सकता है उनकी मम्मी से उनको मिली हो। तो ये क्या है, वंशावली विश्लेषण, यानी कि क्या है ये, हम्म, फैमिली ट्री, यानी कि वंश वृक्ष, ठीक है, वंश का वृक्ष बनाया है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से मत कर देना कि यहाँ फोटो चिपका दो कि लो ये फोटो चिपका दी है हमने अपने परिवार की, नहीं भाई यहाँ फोटो नहीं चिपकानी है।
चलो अब बात करते हैं वंशावली विश्लेषण की, ठीक है, जो हम बात कर रहे हैं मुद्दे पे आ जाते हैं। तो अगर मैं कहूं कि भाई एक नॉर्मल, हम अभी तक नर मादा सबके बारे में पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो एक नॉर्मल नर जो होगा वो कैसे दर्शाओगे आप? ये ये क्या है, एक नॉर्मल नर है, ठीक है, जो नॉर्मल होगा वो ऐसे दर्शाओगे। ये क्या है, अब मैं दूसरी क्या बनाऊंगी, ये हो गई आपकी मादा, ठीक है। फिर एक साइन ऐसे आता है, ठीक है। अभी जो नर और मादा है इनकी पहचान तो हो गई है, लेकिन जो साइन ऐसा है इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो लिंग है, लिंग की पहचान नहीं। हाँ, मतलब यहाँ पे बताया नहीं जा रहा है कि जो भी कोई पर्टिकुलर इंसान है वो नर है या मादा है। ओके, चलो अब क्या हुआ, जब ये नर है ये मादा है, इन दोनों के बीच क्या दिखा रहे हैं हम, मैथुन दिखा रहे हैं। ये लो, ये आ गया नर आपका, ये आ गई मादा। कैसे दिखाएंगे मैथुन, ऐसे करके दिखाएंगे। ये क्या है, मैथुन हुआ है इनके बीच में, यानी कि इंटरकोर्स की प्रोसेस हुई है, ठीक है, ये मैथुन हो गया। अब क्या दिखाएंगे यहाँ पर हम, अब जब भाई इनकी शादी हुई है, यहाँ पर इंटरकोर्स हुआ है, तो इनके बच्चे भी होंगे, तो बच्चे कैसे दिखाओगे आप, ऐसे करके हम यहाँ दिखाते हैं कि इनके पास एक बेटा है और ये एक बेटी है। तो हमने क्या बोला, ये क्या हो गए आपके जनक ऊपर, ठीक है, और ये क्या है, संतति नीचे, ठीक है। ये नर है, देखो नर का साइन है और ये मादा का है ना। तो ये जो शादीशुदा भाई जोड़ा है, इनके पास क्या है, एक बेटी है और एक बेटा है, ठीक। अब भाई कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके रिश्तेदारों के बीच में शादी हो जाती है, है ना। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके रिश्तेदारों के बीच में शादी होती है। कैसे दिखाओगे आप, ये हो गया नर, ये हो गई मादा। तो यहाँ क्या लिखे हम, रिश्तेदारों के बीच मैथुन, रिश्तेदारों के बीच मैथुन, ठीक है। ये क्या हो गया, रिश्तेदारों के बीच मैथुन। चलो इतनी बात हमको समझ में आई, ठीक है ना, इतनी बात सबको क्लियर हुई। हम्म, ये सब चीजें क्या थी, ये तो सब नॉर्मल की बात कर रहे जो सामान्य लोग थे सब, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद क्या होता है कि कुछ होते हैं जिनकी मृत्यु हो जाती है। हम्म, तो जिनकी मृत्यु होती है उसे कैसे दिखाओगे आप? हम्म, जिनकी मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, तो जिनकी मृत्यु हो जाती है उनको कैसे दर्शाओगे आप? हम्म, कैसे दर्शाएंगे? हाँ, इस तरीके से। ये नर है और ये मादा है, लेकिन इनकी क्या हो गई है, मृत्यु हो गई है, है ना, ऐसे करके कि ये दोनों अब नहीं है। तो ऐसे क्या दिखाओगे, मृत्यु हो जाती है तो आप इनको, ये क्या था, नर था, है ना, ये क्या है, मादा है, तो इन दोनों को इस तरीके से काट दोगे आप, ठीक है। अब यहां पर कुछ आनुवंशिक विकार भी होते हैं, है ना, क्या होते हैं, आनुवंशिक विकार होते हैं। तो आनुवंशिक विकार होते हैं, कैसे दर्शाओगे आप कि हमने क्या बोला, ये क्या है, ये नर है, ये मादा है, ठीक, और ये क्या है, लिंग की पहचान नहीं, नर मादा लिंग की पहचान नहीं। अब आप सोच रहे हो कि मैम इसमें तो आपने ऐसे ही छोड़ दिया है, भाई ऐसे नहीं छोड़ा है, यहां पर हम रायता फैलाएंगे ऐसे करके, लो जी ऐसे करके, देखो कितने अच्छे तरीके से हमने रायता फैलाया है कि ये खूबसूरत भी लग रहा है और रायता भी फैल गया, है ना। तो रायता जब भी फैलाओ ऐसे फैलाओ कि भाई उसे देखने में मजा भी आए, लो ऐसे, ठीक। तो ये क्या हो गया आपका कि भाई नर के अंदर भी ऐसे, मादा में भी ऐसे, और जिनकी लिंग की पहचान नहीं थी उनमें भी ऐसे, ठीक है ना। चलो यहां समझ में आ गया हमको कि भाई आनुवंशिक विकार में ऐसा होता है, हम्म, ठीक है। अब क्या होता है, अब कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनमें बीमारियां होती हैं, है ना, तो उसको कैसे बनाओगे कि हमने कहा कि एक माता पिता हैं, उनका बच्चा क्या है, बीमार है, ये रहा नर, ये रही माता। अब ये जो इनका बच्चा है, ज्यादा ही चौड़ा बन गया बच्चा, ये जो इनका बच्चा है इसमें भी रोग है, हमने बोला, तो लो जी इसमें भी रायता फैला दिया हमने। ये क्या है, बच्चा प्रभावित है। बच्चा क्या है, ये जो नर शिशु है, क्योंकि नर ही तो बनाया है हमने, नर शिशु क्या है, ये प्रभावित, ठीक, अब किसी के पांच बच्चे अगर हैं तो आप उन्हें कैसे दिखाओगे? ऐसे, ठीक है, कि भैया यहाँ क्या है, यहाँ पर क्या है, पांच संतति है, ठीक है, और पांचों की पांच क्या है, प्रभावहीन। ठीक है, इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई। हम्म, क्या बोला मैंने कि भाई अगर ये जो देखो रेक्टेंगल सा है, ये क्या है, नर है। ये जो गोल गोल से दिख रही है ना, ये मादा है, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे नॉर्मल है, इनमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी बीमारी नहीं है इनमें। ये क्या है आपका, नर है, ये मादा है, ठीक। और ये जो यहाँ बनाया है आपका ऐसे करके रोहम्बस जैसा, ये क्या है, इनकी लिंग की पहचान नहीं है, मतलब हमें मालूम नहीं है कि भाई ये आदमी है या औरत है। हम्म, अब यहाँ पर जब हम इसका तो पता ही नहीं है हमें कि आदमी औरत है, तो इसका क्या काम है, कोई काम नहीं है। पर ये दोनों तो पता है हमें नर और मादा है, तो इन दोनों की हमने यहाँ पर शादी करा दी, ऐसे डंडे से दिखा दिया कि इनकी शादी हो गई है। शादी हुई है तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा, ठीक। तो यहाँ पर सेक्सुअल इंटरकोर्स को क्या कहते हैं, मैथुन कहते हैं। अब जब सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ है, यहाँ पर मैथुन हुआ है, तो यहाँ पर क्या है भाई, इनकी संतति भी पैदा होगी, संतति पैदा होगी यानी कि बच्चे पैदा होंगे। तो ये जब नॉर्मल थे दोनों माता पिता, तो इनके बच्चे भी कैसे पैदा हुए, नॉर्मल, मतलब सामान्य बच्चे पैदा हुए, ठीक। ऊपर वाले कौन है, जनक है, और नीचे वाले क्या है, संतति है, ठीक। अब कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ रिश्तेदार आपस में शादी कर लेते हैं, ठीक है ना। बहुत सी जगह ऐसा होता है जहाँ पे जो रिश्तेदार होते हैं वो आपस में ही शादी कर लेते हैं। तो जिनके बीच, रिश्तेदारों के बीच में मैथुन हो रहा है शादी के बाद, उसको कैसे दिखाया हमने, दो बार डंडे दिखाए हैं। यहाँ तो हमने एक बार दिखाया ना सिर्फ, क्योंकि रिश्तेदार नहीं थे ये। जो दो बार दिखाया है मतलब वो रिश्तेदार हैं। हम्म? फिर आगे आते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिनकी डेथ हो जाती है तो उनको भी दिखाना पड़ता है, ठीक है। जो फैमिली ट्री है उसमें वो भी दिखाना पड़ेगा कि अच्छा इसकी डेथ हो गई है। हम्म? तो यहाँ पर क्या हुआ, जो नर है, हमने क्या वो चकोर सा क्या है, नर है और गोल सी मादा है, तो ऐसे क्रॉस मार देंगे बीच में। क्रॉस मार दिया तो वो क्या हो गया, क्रॉस मार दिया तो ये दोनों क्या बन गए कि भाई इनकी मृत्यु हो गई है। फिर उसके बाद हमने क्या बोला, कुछ में आनुवंशिक विकार भी हो जाते हैं, ठीक है। तो यानी कि जो नर होगा उसको गुचड़ मुचड़ गुचड़ मुचड़ कर देंगे अंदर, मादा होगी उसमें भी गुचड़ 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 मुचड़ कर देंगे, और जिसका पता ही नहीं है कि ये नर है या मादा है उसमें भी गुचड़ मुचड़ गुचड़ मुचड़ कर देंगे, ठीक। उसके बाद क्या होता है कि भाई कभी कभी क्या होता है, माता पिता नॉर्मल होते हैं लेकिन जो उनकी संतान होती है वो प्रभावित होती है, हो सकता है उसमें कोई बीमारी हो। तो यहाँ पर हमने क्या दिखाया है, नर और मादा, ठीक है, यानी कि जनक है, क्या है वो, जनक तो बिल्कुल नॉर्मल है, जनक क्या है ये, ये सामान्य है, है ना, इन्हें कोई बीमारी नहीं है। लेकिन क्या है, ये जो शिशु है, अब नर शिशु बना है, ये चौकोर सा नर शिशु है, है ना, तो ये क्या है, ये प्रभावित है। उसके बाद जिनके पांच बच्चे होते हैं वो इस तरीके से दिखाएंगे कि भैया पांच है लेकिन सबके सब क्या है, प्रभावहीन है, ठीक है, यानी कि ये नॉर्मल है, सामान्य है, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है, फटाफट से मुझे थम्स अप करके बता दो, जल्दी से बता दो, हाँ बताओ जल्दी। मुझे लगता है कि यहां तक आप सबको बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं हुई है ना? चलो वेरी गुड, ओके। तो चलो आज के लिए बस इतना ही करते हैं, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए भाई ये जो पढ़ाया है ना आज, इसको रिवाइज करते रहिए, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, खूब सारी मस्ती कीजिए, लेकिन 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 पढ़ाई करना नहीं भूलना है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये समझ में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, चलो फिर मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए भाई टाटा।